हेलो बच्चों पार्टी, मैं अर्चना राठी आपकी बॉटनी मेंटोर, और आज इस uthaan सीरीज में आपके लिए लेकर आई हूँ cell cycle and cell division. तो बेटा अप्रोच वही है, खूब सारे अच्छे अच्छे ब्रेन स्टॉर्मिंग क्वेश्चंस हैं जिनसे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, और वो सारे क्वेश्चंस के साथ साथ आपको छोटे छोटे पॉडकास्ट भी मिलते रहेंगे जिनसे ncert की लाइंस रिवाइज हो जाएंगी। ओके, आज की अप्रोच क्या रहेगी, पहले मैं आपको स्क्रीन पे क्वेश्चन दिखाऊंगी, एक सेकंड के लिए हट जाऊंगी स्क्रीन से, आप वहीं पे पॉज करोगे, उस क्वेश्चन को वहीं सॉल्व करोगे खुद से और फिर मेरे साथ सॉल्व करोगे। यानी कि तुरंत के तुरंत आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपके सोचने के तरीके में कहाँ गलती है, कहाँ कमी है, कैसे सोचना है, चैप्टर पर कितनी पकड़ है, राइट। तो असेसमेंट भी साथ साथ करना है। चलिए बिना लेट किए स्टार्ट करते हैं इस प्यारे से सेशन को। तो आज इस चैप्टर को हम पूरा खत्म करेंगे। आ जाइए, तो सबसे पहला क्वेश्चन है ये, पॉज करो, इसको खुद से सॉल्व करो। चलिए आ जाइए, क्वेश्चन कह रहा है the time taken by mitosis. यहां पे आपको पांच स्टेटमेंट दी गई हैं और इनमें से कितनी करेक्ट हैं ये हमें ढूंढ के निकालनी है, राइट। और अब तो आप जान गए हो कि इस तरह के क्वेश्चंस में सिली मिस्टेक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। पिछले लेक्चर से आपने ये सीख ही लिया होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस हमें बहुत ही ध्यान से करने हैं, राइट। चलिए आ जाइए। पिछली क्लास में सर चकरा रहा था और इसीलिए बेटा, क्योंकि तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, वायरल चल रहा है, आज भी वायरल है, इसीलिए लेक्चर रिकॉर्डेड आपको दिया है, क्योंकि आज भी थोड़ा सर चकरा रहा है, तो कहीं कल की क्लास में करेक्ट इनकरेक्ट और इनकरेक्ट करेक्ट ना हो जाए फिर से, इसीलिए मैंने रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको ये लेक्चर दिया है। और रिकॉर्डेड फॉर्म में मुझे लग रहा है कि ज़्यादा एफिशिएंट भी रहेगा, कम टाइम में हम ज़्यादा कवर भी करेंगे। तो चलिए आ जाइए, चलिए एक एक ऑप्शन देख के पढ़ते हैं। The time taken by mitosis in a human somatic cell is 24 hours and of yeast cell is 90 minutes. क्या यह स्टेटमेंट सही है? इस स्टेटमेंट में एक गड़बड़ है और वो है माइटोसिस। माइटोसिस क्या होता है बेटा? एम फेज, यानी कि Cell Division वाली फेज, Cell Division वाली फेज, ठीक है। इतने प्यारे प्यारे और इतने अच्छे क्वेश्चंस लेकर आई हूं बेटा जिनसे आपके कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएंगे। काफी सारे बच्चों को ये लाइन एकदम ठीक लगी होगी, लेकिन ये लाइन गलत है, राइट। सही क्या है आ जाओ समझते हैं। देखो बेटा, Cell Cycle की अगर मैं बात करूं, पूरी Cell Cycle की अगर मैं बात करूं, तो पूरी Cell Cycle में आप अच्छे से जानते हो एक आती है इंटरफेज, इंटरफेज राइट, जिसमें जी वन एस और जी टू फेज, ये तीन फेज आती हैं। और आप अच्छे से जानते हो ये रेस्टिंग फेज होती है जहां पर Cell डिवाइड नहीं करता है। और फिर हमारी आती है एम फेज, एम फेज जिसको हम माइटोटिक फेज या फिर Division फेज भी कहते हैं, या फिर Division फेज भी कहते हैं, राइट, जहां पे एक्चुअल में Division होगा, ठीक है बेटा। और Division को भी हम दो भागों में बांट देते हैं, कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस। तो आप अच्छे से जानते हो कि कैरियोकाइनेसिस का मतलब Division ऑफ न्यूक्लियस और साइटोकाइनेसिस का मतलब Division ऑफ साइटोप्लाज्म, ठीक है। और यहां आप जानते हो अच्छे से कि कैरियोकाइनेसिस में कितनी फेजेस होती हैं, आप अच्छे से जानते हो, प्रोफेज, राइट, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। तो इस बात को बहुत ही यहां बारीकी से समझने की कोशिश करना बेटा कि अगर मैं पूरी की पूरी Cell Cycle की बात करूं, पूरी Cell Cycle की, तो पहले इंटरफेज आती है जहां पर Division नहीं होता है, जहां पर Cell ग्रोथ होती है और Cell अपने आप को तैयार करता है। फिर आती है माइटोटिक फेज, जिसे हम माइटोसिस भी कहते हैं, माइटोसिस या माइटोटिक फेज या फिर एम फेज या फिर Division फेज, जहां पर पहले न्यूक्लियस डिवाइड करता है और फिर फाइनली साइटोप्लाज्म डिवाइड करके हमें दो डॉटर Cell मिल जाती हैं। अब इस स्टेटमेंट में क्या गड़बड़ है देखो, the time taken by mitosis, mitosis यानी कि Division फेज यानी कि M phase is 24 hours in humans. No, गलत। ह्यूमन Cell में पूरी की पूरी Cell Cycle का टाइम 24 घंटे होता है, पूरी Cell Cycle का, यानी कि इंटरफेज, एम फेज सब मिला के, राइट। और ईस्ट Cell में भी पूरी Cell Cycle का टाइम 90 मिनट होता है। तो यहां पर स्टेटमेंट सही कब होती, अगर यहां पे माइटोसिस ना लिखकर क्या लिखता, Cell Cycle लिखता। The time taken by cell cycle in a human cell is 24 hours and in a yeast cell is 90 minutes. Okay, चलिए next, interphase represents the phase between two successive M phases. M phase आपको अच्छे से समझ में आ गया, एम फेज मतलब माइटोटिक फेज। तो जब दो डॉटर Cell कंप्लीट मिल जाएंगे हमें, जो माइटोसिस कंप्लीट हुआ, एम फेज कंप्लीट हुई, एम फेज के कंप्लीट होने पर हमें दो डॉटर Cell मिलेंगे। अब ये दोनों डॉटर Cell वापस से अगर Division में जाएंगे तो फिर ये किस में जाएंगे, इंटरफेज में, यानी कि दो एम फेजेस के बीच की फेज क्या है, इंटरफेज है, राइट। एम फेज खत्म होगी, फिर इंटरफेज आएगी, फिर एम फेज खत्म होगी, फिर इंटरफेज आएगी, यानी कि इंटरफेज दो माइटोटिक फेज के बीच की फेज है, तो ये बात सही है। In a human somatic cell the cell division proper last only for about an hour. देखो कितनी प्यारी प्यारी लाइनें हैं, ncert की लाइनें हैं सारी, बस थोड़ी सी तोड़ी मरोड़ी गई हैं। तो देखो क्या कह रहा है, in a human somatic cell, somatic cell मतलब जो हमारी बॉडी के सारे सेल्स होते हैं, रिप्रोडक्टिव सेल्स को छोड़कर, जो कि डिप्लॉइड सेल्स होते हैं, the cell division proper last for about an hour. Cell division का मतलब क्या है, समझ गए ना? Cell Division का मतलब है बेटा मेरे यहाँ पे एम फेज, mitotic phase. तो अभी देखो ऊपर कितनी प्यारी लाइन लिखी गई है, ह्यूमन Cell में जो पूरी की पूरी Cell Cycle होती है वो 24 घंटे की होती है और उस 24 घंटे में से 95% टाइम इंटरफेज में बीतता है। 95% यानी कि लगभग 23 घंटे जो हैं वो इंटरफेज में बीतते हैं। और सही मायनों में जो माइटोसिस है, जो Cell Division फेज है, जो एम फेज है, वो केवल एक घंटे में कंप्लीट हो जाती है। तो ये बात सही है। आगे चलते हैं। During daughter cell formation cytokinesis is followed by karyokinesis in the parent cell. ओहो हो, ये कह रहा है कि एम फेज में cytokinesis is followed by karyokinesis. गलत। फॉलोड बाय का मतलब क्या होता है? फॉलोड बाय का मतलब क्या होता है कि पीछे पीछे आना। नहीं, साइटोकाइनेसिस के पीछे पीछे थोड़ा ना कैरियोकाइनेसिस आता है, कैरियोकाइनेसिस के पीछे साइटोकाइनेसिस आता है। यानी कि पहले क्या डिवाइड होता है? न्यूक्लियस, और फिर उसके पीछे पीछे साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है। तो ये स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पे क्या होना चाहिए था? यहाँ पे होना चाहिए था karyokinesis is followed by cytokinesis. तो ये स्टेटमेंट राइट कैसे होती? ये स्टेटमेंट राइट ऐसे होती, cyto karyokinesis is followed by cytokinesis. तो देखो बेटा, छोटी छोटी बातें हैं, इन छोटी छोटी बातों से ही जो है क्वेश्चन ठीक हो जाता है और गलत भी हो जाता है। तो हमें छोटे-छोटे जो ट्रिकी पॉइंट्स हैं उनको बहुत ध्यान में रखना है। सारी एज इट इज ncert की लाइंस हैं, बस उनके साथ थोड़ी-थोड़ी छेड़छाड़ हुई है तो एक अच्छा और ट्रिकी क्वेश्चन बन जाता है। तो हमें सारे ऑप्शंस को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, राइट। ये अच्छा और ट्रिकी क्वेश्चन बनता है। चलिए, M phase is the most dramatic phase, सीधा ncert की लाइन है। जो एम फेज होती है उस फेज में सबसे ज्यादा ड्रामा होता है। हाँ सही बात है, उसमें प्रोफेज होती है, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो कितनी स्टेटमेंट करेक्ट हो गई? ये करेक्ट है, ये करेक्ट है और ये करेक्ट है। तो पांच में से हमारी तीन स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो यहाँ पे हमारा आंसर बन जाता है फोर। मुझे उम्मीद है काफी सारे बच्चों ने इसको ठीक किया होगा, जिन्होंने ठीक नहीं किया है वो बेटा अपने सोचने के तरीके को करेक्ट करेंगे, राइट। आपको समझ में आ गया होगा आपके सोचने के तरीके में किस तरह गलती हुई है। तो इस क्वेश्चन से फटाफट से देखते हैं, समराइज करते हैं हमें क्या सीखने को मिला। इस क्वेश्चन से हमें सीखने को मिला कि पूरी Cell Cycle का टाइम और Cell Division और माइटोसिस का टाइम अलग होता है। अगर क्वेश्चन में Cell Division और माइटोसिस की बात हो रही है तो इसका मतलब केवल एम फेज की बात हो रही है, और पूरी Cell Cycle की बात हो रही है तो माने इंटरफेज प्लस एम फेज की बात हो रही है, राइट। जैसे ह्यूमन Cell में 24 आवर की Cycle पूरे Cell Division की Cycle होती है, लेकिन वहीं एक घंटा एम फेज में लगता है।
ओके, चलिए तो ये रहे। और ध्यान रखना है पहले कैरियोकाइनेसिस होता है फिर cytokinesis, that means karyokinesis is followed by cytokinesis. चलिए बेटा, तो ये बात हो गई हमारी Cell Cycle की। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां पॉज करके खुद इसे सॉल्व करो और अब मेरे साथ सॉल्व करो। Which of the following is correct for G one phase? G one phase के बारे में सही बात क्या है ये हमें पता करनी है। Corresponds to the interval between mitosis and initiation of DNA replication. ये कह रहा है कि ये बीच की फेज है, माइटोसिस और इनिशिएशन ऑफ डीएनए रेप्लिकेशन के बीच की फेज है। माइटोसिस का मतलब तो अब हम समझ गए क्या है, माइटोसिस का मतलब है एम फेज, राइट। और initiation of DNA replication, DNA replication कहाँ होता है सारा बच्चा अच्छे से जानता है, एस फेज में होता है। डीएनए रेप्लिकेशन एस फेज में होता है। तो सिंपली आपसे पूछ रहा है कि भैया एस फेज और एम फेज के बीच की फेज कौन सी है? हम जानते हैं एम फेज के बाद इंटरफेज शुरू हो जाती है, जिसमें सबसे पहले जी वन फेज आती है, फिर एस फेज आती है। तो क्या ये बात जी वन के बारे में सही है? हाँ, ये बात जी वन के बारे में सही है। जी वन एम फेज और एस फेज के बीच की फेज है। हिस्टोन प्रोटीन सिंथेसाइज्ड गलत। हिस्टोन प्रोटीन आपके किस में सिंथेसाइज होते हैं बेटा? एस फेज में, जी वन फेज में नहीं। सेंट्रियोलर डुप्लीकेशन, एनिमल Cell में सेंट्रियोल डुप्लीकेशन कहाँ होता है? ये बात भी गलत। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन एस फेज में होता है। ऑल ऑफ दीज तो होता ही नहीं। तो आंसर इसका क्या बन जाएगा? वन। तो मुझे उम्मीद है सारे बच्चों ने इसका आंसर वन ही दिया होगा। चलिए आगे चलते हैं। तो ये रहा, एक सेकेंड के लिए हट जाते हैं, वीडियो पॉज करिए, खुद से सॉल्व करिए। चलिए अब मेरे साथ सॉल्व करिए, आ जाइए। क्या कह रहा है देखते हैं। Identify different phases A B C and D of the cell cycle. Cell cycle की अलग अलग फेजेस को हमें पहचानना है। चलिए ए, ए फेज क्या है हम अच्छे से जानते हैं बेटा कि जो हमारी इंटरफेज होती है उसमें जो जी वन फेज होती है उसमें डीएनए दुगना नहीं होता है, डीएनए दुगना होता है एस फेज में। तो देखो एक Cell है जिसमें डीएनए कंटेंट टू सी है और उसमें Division शुरू हो गई, वो सॉरी Division कह रही हूँ, Cell Cycle चालू हो गई। Cell Cycle चालू हो गई तो डीएनए डीएनए का जो कंटेंट है वो टू सी बना हुआ है, तो वो कहाँ बना रहेगा टू सी? जी वन में। फिर वो टू सी से फोर सी हो जाएगा। डीएनए कंटेंट कहाँ दुगना होता है हम अच्छे से जानते हैं, एस फेज में। और फिर एस फेज के बाद वो हमारा जी टू में क्या रहता है, सेम रहता है, जी टू फेज में सेम रहता है। फिर एंटर, एंट्री हो जाती है एम फेज में, और हम जानते हैं एम फेज जब अल्टीमेटली कंप्लीट होती है, यानी कि कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस जब प्रॉपरली कंप्लीट हो जाता है, तो जो डीएनए कंटेंट है वो आधा आधा डॉटर सेल्स में बट जाता है, यानी कि डॉटर सेल्स में वापस से two C two C DNA content रहेगा। तो ये हमारी एम फेज हो गई। तो G one S G two M, G one S G two M, तो यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा, फोर।
ओके, चलिए नेक्स्ट देख लीजिए जी नॉट के बारे में, आ जाइए देख लेते हैं G naught stage. G naught stage को हम क्विसेंट स्टेज भी कह रहे हैं, देखते हैं इसके बारे में क्या सही है। Permanent exit of cell from cell cycle, ये कह रहा है जी नॉट के दौरान जो Cell है वो Cell Cycle से हमेशा के लिए कल्टी मार लेता है, क्या ये सही है? दूसरा, जी नॉट फेज में Cell हमेशा के लिए नहीं बल्कि कुछ समय के लिए Cell Cycle से कल्टी मार लेता है। Okay, a metabolically inactive stage, नहीं, ncert में साफ-साफ लिखा हुआ है कि Cell जब जी नॉट स्टेज में होता है तो वो डिवाइड नहीं करता है, लेकिन वो मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है, तो ये बात गलत है। जी नॉट स्टेज में भी Cell पूरी तरह मेटाबॉलिकली एक्टिव रहता है, और ये बात भी गलत है और ये बात भी गलत है। ईदर टेम्पररी और permanent exit of cell from cell cycle, ये बात सही है, तो इसका आंसर बनेगा 4। जब Cell अपनी जी नॉट स्टेज में होता है तो उस दौरान जो Cell है वो Cell Cycle से परमानेंटली भी, अ, जो है कल्टी मार सकते हैं, परमानेंटली भी एग्जिट ले सकते हैं, और Cell जो है वो टेम्पररी एग्जिट भी ले सकता है। जैसे एग्जाम्पल आपको बताते हैं बेटा, जैसे अगर मैं यहाँ ले इसका एग्जाम्पल लेते हैं, अगर मैं परमानेंट एग्जिट, एग्जिट की बात करूं, अगर मैं कह रही हूं कि कोई Cell अपनी जी नॉट स्टेज में है और वो परमानेंटली एग्जिट हो चुका है वहां से, तो इसका एग्जाम्पल अगर मैं एनिमल Cell में आपको लेकर बताऊं तो एनिमल Cell में इसका एग्जाम्पल हो जाता है बेटा ब्रेन सेल्स, न्यूरॉन और हार्ट सेल्स, ठीक है। लेकिन वहीं अगर मैं प्लांट में इसका एग्जाम्पल लेकर बताऊं तो यहां पर हो जाएगा differentiated permanent tissue, differentiated permanent tissue, जैसे आपका जाइलम, फ्लोएम, कॉलनकाइमा, क्लेरेनकाइमा, ये सब आपके डिफरेंशिएटेड टिश्यू हैं, राइट। तो समझने की कोशिश करना बेटा यहां पे कि ये वो एग्जाम्पल्स हैं जहां पर एक Cell ने तय कर लिया है कि वो कभी भी Cell Cycle में वापस नहीं जाएगा, यानी कि परमानेंट एग्जिट हो चुकी है। एनिमल Cell में ये एग्जाम्पल है। प्लांट Cell में जब डिफरेंशिएशन हो जाता है, किसी Cell का मैच्योरेशन हो जाता है और वो तय कर लेता है कि मैं अब कभी वापस Cell Cycle में नहीं जाऊंगा, तो आप इसका एग्जाम्पल परमानेंट टिश्यू से ले सकते हो, जैसे collenchyma, sclerenchyma, right, xylem, phloem. लेकिन वहीं अगर मैं टेम्पररी एग्जिट की बात करूं तो बेटा मेरे इसके भी एग्जाम्पल हैं, जैसे एनिमल Cell में टेम्पररी एग्जिट का एग्जाम्पल बन जाता है लिवर एंड किडनी सेल्स। मतलब कि इंजरी होने पर, राइट, ये सेल्स ऑन डिमांड वापस से Cell Cycle में बुलाए जा सकते हैं। और प्लांट Cell में यहां पर एग्जाम्पल आ जाता है बेटा टिश्यू अंडरगोइंग डी डिफरेंशिएशन। अब आप बोलोगे मैम आप इसको इतना एक्सप्लेन क्यों कर रहे हो, क्योंकि बेटा ये जो जी नॉट फेज है ना, जी नॉट फेज और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं, इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो NEET का कहीं ना कहीं फेवरेट है। तो इस कॉन्सेप्ट को समझना और इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं ये डिस्कस करना जरूरी है। चलिए आ जाइए। तो टिश्यू अंडरगोइंग डी डिफरेंशिएशन, जैसे एग्जाम्पल यहां पे ले सकते हैं पेरेन्काइमा अंडरगोइंग डी डिफरेंशिएशन। तो जो क्वेश्चन NEET पहले से इस जी नॉट के बारे में दे चुकी है वो तो वो दोबारा नहीं देगी, पर ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है तो हमें समझना पड़ेगा। तो ऐसा भी होता है कि जी नॉट स्टेज में Cell टेम्पररीली Cell Cycle को छोड़ के चला गया है, लेकिन ऑन डिमांड उसको वापस बुलाया जा सकता है। जैसे प्लांट Cell में आपने एनाटॉमी पढ़ी होगी बेटा कि एनाटॉमी में जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है डाइकॉट्स में, तो जब हमें केम्बियम बनाना होता है सेकेंडरी, राइट, सेकेंडरी ग्रोथ के केस में जब हमें सेकेंडरी मेरिस्टेम बनाना होता है तो वहां पे जो पैरेन्काइमेटस सेल्स होते हैं जो कि डिफरेंशिएटेड सेल्स होते हैं, वही जब पैरेन्काइमा का Cell जो है उसने डिवाइड करना छोड़ दिया है, लेकिन प्लांट की डिमांड पर जो पैरेन्काइमा का Cell है वो फिर से वापस सेल Division में आ जाता है और इस प्रोसेस को हम कहते हैं डी डिफरेंशिएशन, जिससे सेकेंडरी मेरिस्टेम बनता है, जैसे कॉर्क कैम्बियम और वैस्कुलर कैम्बियम। तो ये एग्जाम्पल्स हैं टेम्पररी एग्जिट, परमानेंट एग्जिट के, और ये एग्जाम्पल हैं टेम्पररी एग्जिट के। यानी कि यहां से प्रूव होता है कि हम पूरी तरह ये नहीं कह सकते कि जी नॉट में Cell हमेशा परमानेंटली एग्जिट करेगा, या हम ये भी नहीं कह सकते कि जी नॉट में Cell हमेशा टेम्पररी एग्जिट लेगा। हमें क्या कहना चाहिए कि जब Cell जी नॉट में होगा तो वो टेम्पररी एग्जिट भी ले सकता है और परमानेंट एग्जिट भी ले सकता है। ठीक है, चलिए। और सही मायनों में तो एग्जिट वर्ड यूज करने की बजाय अगर टेम्पररी एग्जिट है बेटा, अगर जी नॉट स्टेज में टेम्पररी एग्जिट है तो सही मायनों में हमें शब्द इस्तेमाल करना चाहिए सस्पेंशन फ्रॉम Cell Cycle.
तो सही मायनों में ये भी NEET का क्वेश्चन था। तो सही मायनों में जब जी नॉट स्टेज में Cell होता है तो वो Cell Cycle को सस्पेंड करता है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि उसे वापस बुलाया जा सके ऑन डिमांड, राइट। तो suspension word is more appropriate for G naught stage. चलिए आगे चलते हैं। ये रहा क्वेश्चन, फटाफट से पॉज करो स्क्रीन और जल्दी से इसे सॉल्व करो। चलिए अब मेरे साथ सॉल्व करते हैं। हमें प्रोफेज के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ के निकालनी है। आ जाइए देखते हैं। Prophase is marked by the initiation of condensation of chromatin material. Chromatin material धीरे धीरे कंडेंस होने लगता है और वही शुरुआत है प्रोफेज की। ये बात बिल्कुल सही है। The chromosomal material becomes untangled during the process of chromatin condensation. बिल्कुल सही है। जब इंटरफेस चल रही होती है बेटा, तो जो क्रोमैटिन मटेरियल के धागे हैं वो बहुत लंबे लंबे होते हैं और बहुत लंबे होने के कारण वो पूरे न्यूक्लियस में फैले रहते हैं, तो एक दूसरे के साथ उलझे पड़े रहते हैं। लेकिन जब धीरे-धीरे प्रोफेज के दौरान इन क्रोमैटिन फाइबर्स को सुखोड़ा जाता है, कंडेंस किया जाता है, तो ये एक दूसरे से अलग होने लगते हैं, सुलझने लगते हैं। तो इंटरफेज के दौरान ये सारे क्रोमैटिन थ्रेड्स न्यूक्लियस के अंदर उलझे रहते हैं, यानी कि टैंगल्ड रहते हैं, इंटरवोवन रहते हैं। लेकिन जब प्रोफेज में कंडेंसेशन चालू हो जाता है तो ये धीरे-धीरे एक दूसरे से सुलझने लगते हैं, यानी कि अनटैंगल होने लगते हैं। तो ये बात सही है। In the S and G two phases the new DNA molecules formed are not distinct but interwound. ये कह रहा है कि एस फेज में और जी टू फेज में जो डीएनए मॉलिक्यूल्स हैं, यानी कि जो क्रोमैटिन फाइबर्स हैं, वो एक दूसरे से अलग-अलग ना होने की बजाय एक दूसरे में गुथे रहते हैं, एक दूसरे में उलझे रहते हैं, इंटरवाउंड रहते हैं। हाँ सही बात है, मैंने अभी आपको बताया इंटरफेज में वो एक दूसरे से गुथे रहते हैं। Nuclear envelope remains intact throughout the prophase, ये बात गलत है। वो कह रहा है कि न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन होती है वो पूरी प्रोफेज में बनी रहती है। नहीं, हम जानते हैं लेट प्रोफेज में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट हो जाती है, खत्म हो जाती है, गायब हो जाती है। At the end of prophase when viewed under microscope a cell shows distinct Golgi ER and nucleolus. वो कह रहा है प्रोफेज जब खत्म हो जाती है तो भी हमें Cell के अंदर प्रॉपर गोल्जी बॉडी, न्यूक्लियोलस और ये आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिखाई देता है। गलत। प्रोफेज के अंत आने पर nucleolus, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus से गायब हो जाते हैं, तो ये बात भी गलत है।
राइट। चलिए, तो दो बातें गलत हो गई और कितनी स्टेटमेंट सही हो गई, एक दो तीन, तो हमारी तीन स्टेटमेंट सही हैं, तो इसका आंसर हो गया वन। ओके, तो ये प्रोफेज की कहानी हो गई, राइट बेटा। चलिए, तो यही इसी क्वेश्चन के साथ साथ मैं प्रोफेज के बारे में आपको एक छोटा सा पॉडकास्ट दे देती हूँ जिसमें एनसीईआरटी की सारी लाइन कवर हो जाएंगी फटाफट से। प्रोफेज के बारे में एनसीईआरटी कहती है प्रोफेज शुरू होती है with the condensation of chromatin material, जिसकी वजह से जो क्रोमैटिन फाइबर्स हैं वो अनटैंगल हो जाते हैं, सुलझ जाते हैं। प्रोफेज के दौरान, ध्यान से सुनना, प्रोफेज के दौरान अगर मैं एनिमल Cell की बात करूं तो वहां पाया जाता है सेंट्रोजोम। कहाँ? साइटोप्लाज्म में। एनिमल Cell के साइटोप्लाज्म में जो सेंट्रोजोम होता है, राइट, वो जोड़ों में होते हैं, एक जोड़ा दूसरा जोड़ा, और आप जानते हो एक सेंट्रोजोम में दो सेंट्रियोल होते हैं, तो एक सेंट्रोजोम ये और एक सेंट्रोजोम ये, ये कहाँ डुप्लीकेट हो चुके हैं ये सेंट्रोजोम? एस फेज में। तो एनिमल Cell में एस फेज में ये सेंट्रोजोम डुप्लीकेट हो चुके थे साइटोप्लाज्म में। अभी प्रोफेज में क्या होता है कि ये जो जोड़ा है सेंट्रोजोम का एनिमल Cell के साइटोप्लाज्म में, ये धीरे-धीरे टुवर्ड्स पोल मूव करता है, धीरे-धीरे टुवर्ड्स पोल मूव करता है। और ये जो सेंट्रोजोम है इनमें से कुछ धागे निकलने लगते हैं शुरुआत में, जिन्हें हम बोलते हैं एस्ट्रल रेज। ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये एक सेंट्रोजोम, ये दूसरा सेंट्रोजोम, राइट, इसमें से एस्ट्रल रेज निकलना शुरू हो गई और यही एस्ट्रल रेज आगे जाके स्पिंडल फाइबर बनाएंगी। तो ये पूरा का पूरा जो अपैरेटस बनके तैयार हुआ, मैंने इसे बोला एस्टर। ये सेंट्रोजोम आपको नजर आ रहा है और इससे एस्ट्रल रे निकल गई है, तो मैंने इसे बोला है एस्टर। तो अभी Cell के अंदर कितने एस्टर हैं? अभी Cell के अंदर दो एस्टर्स हैं। और एनसीईआरटी कहती है कि ये जो दोनों एस्टर हैं, इन दोनों को मिलाकर हम कहते हैं माइटोटिक अपैरेटस। ये दोनों एस्टर्स को मिलाकर हम कहते हैं माइटोटिक अपैरेटस, जो एनिमल Cell के साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है। इनमें से एक इस पोल की तरफ जाएगा, एक इस पोल की तरफ जाएगा, राइट। चलिए, फिर जैसे जैसे एंड आता है ये दोनों सेंट्रोजोम पहुंच जाते हैं ऑपोजिट पोल्स पर और बनाना शुरू कर देते हैं स्पिंडल फाइबर्स। जैसे जैसे प्रोफेज का अंत आना शुरू होता है, एंड आना शुरू होता है, तो ये दोनों सेंट्रोजोम पोल्स पर पहुंचकर स्पिंडल फाइबर बनाना शुरू कर देते हैं। Nuclear membrane, nucleolus, Golgi apparatus, endoplasmic reticulum सब गायब हो जाते हैं, क्रोमैटिन फाइबर्स कंडेंस हो जाते हैं और एक दूसरे से सुलझ जाते हैं, right. So this is prophase. इस, इसमें इतना ही आता है प्रोफेज में। चलिए आगे चलते हैं।
अब एक असर्शन रीजन का क्वेश्चन कर लेते हैं बेटा, आ जाइए। कुछ छूटा तो नहीं, मैं मुझे एक बार सोचने दीजिए, सब कुछ हो गया है प्रोफेज के बारे में। हाँ, माइटोटिक अपैरेटस ध्यान रखना, राइट। और प्लांट Cell में सेंट्रोसोम नहीं होता है, तो बच्चे पूछते हैं वहाँ स्पिंडल फाइबर कैसे बनेंगे मैम, वहाँ साइटोप्लाज्म में जो माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं वो स्पिंडल फाइबर्स बनाते हैं। चलिए आ जाइए, रीजन असर्शन बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है रीजन असर्शन कैसे सॉल्व करना है, और सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है ए और बी में, बहुत क्लोज होते हैं क्योंकि वो कई बार हमें नहीं समझ में आता, ए और बी दोनों स्टेटमेंट असर्शन रीजन दोनों सही हैं, पर हमें ये समझ में नहीं आता कि ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं। तो ऑप्शन ए और बी में काफी ज्यादा कंफ्यूजन होता है, तो मैं आपको सिखाती हूँ वो कैसे सोचना है। आ जाइए। Some cells undergo G naught phase due to inactivation of cell cycle. ये कह रहा है कि कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जो जी नॉट फेज में चले जाते हैं, आगे डिवाइड नहीं करते क्योंकि Cell Cycle इनएक्टिवेट हो जाती है। बिल्कुल सही बात है। कई बार सेल्स में जो माइटोजन्स होते हैं, माइटोजन क्या होते हैं, जो माइटोसिस करवाते हैं, जैसे साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेजेस, कुछ प्रोटीन्स होते हैं जो माइटोसिस कराते हैं, उनके कम होने के कारण या ना बनने के कारण Cell Cycle इनएक्टिवेट हो जाती है और Cell जी नॉट फेज में चला जाता है। तो ये बात, ये स्टेटमेंट ट्रू है। Cells at this stage remain metabolically active but no longer proliferate. कह रहा है कि इस स्टेज में जो सेल्स होते हैं वो मेटाबॉलिकली एक्टिव रहते हैं, बस प्रोलिफरेट नहीं करते, माने डिवाइड नहीं करते। ये बात भी सही है, यानी कि दोनों बातें सही हैं। लेकिन अब मुझे ये सोचना है कि नीचे लिखी हुई बात ऊपर वाली बात का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है क्या, वो ये क्या वो क्यों समझाती है, क्यों? आ जाइए देखते हैं। Some cells undergo G naught phase due to inactivation of cell cycle. मैंने ये लाइन पढ़ी, अब मेरे दिमाग में आना चाहिए क्यों, ऐसा क्यों होता है कि कुछ सेल्स जी नॉट फेज में चले जाते हैं। तो इस क्यों का जवाब क्या है, इस क्यों का एक्सप्लेनेशन है क्योंकि Cell के अंदर कुछ सर्टन प्रोटीन्स होते हैं जैसे साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेजेस, जिन्हें हम माइटोजन्स कहते हैं, उनकी कमी की वजह से या ना बनने की वजह से Cell Cycle इनएक्टिवेट हो जाती है और वो जी नॉट फेज में चली जाती है। ये इसका क्यों है, है ना। जैसे मैंने ये स्टेटमेंट पढ़ी, आपको कंफ्यूजन किस में होता है, ए और बी ऑप्शन, है ना। तो आपको ये सॉल्व कैसे करना है, आप असर्शन पढ़ो और फिर उसका क्यों खुद से पूछो कि ऐसा क्यों होता है। तो मैंने असर्शन की लाइन पढ़ी और मैंने क्यों अपने दिमाग में पूछा क्यों होता है, तो मुझे एक्सप्लेनेशन समझ में आया क्योंकि काइनेजेस, साइक्लिन डिपेंडेंट काइनेजेस नहीं बन रहे।
अब नीचे वाली लाइन पढ़ती हूँ। नीचे वाली लाइन कह रही है कि इस स्टेज में जो सेल्स हैं वो इनएक्टिव, मेटाबॉलिकली एक्टिव रहते हैं लेकिन डिवाइड नहीं करते। तो ये बात भी सही है, पर वो ऊपर वाली लिखी हुई बात का क्यों नहीं है, समझ रहे हो? जो ऊपर बात लिखी है, नीचे लिखी हुई बात उसका एक्सप्लेनेशन नहीं है, वो उसके क्यों को नहीं बता रही, वो एक अलग से बात है जो उसके बारे में सही है। जी नॉट फेज के बारे में नीचे लिखी हुई बात सही है, पर वो ये नहीं समझा रही कि क्यों कुछ सेल्स जी नॉट फेज में चले जाते हैं। बात समझ में आई? तो इसके चलते इसका आंसर होगा बी, ए नहीं होगा। मुझे पता है काफी सारे बच्चों ने इसका आंसर ए अपने मन में सोचा होगा, पर ए क्यों नहीं है, बी क्यों है, समझ में आ गया बेटा? जब भी हम ऊपर असर्शन पढ़ेंगे तो हम उसका क्यों पूछेंगे, और अगर उसका क्यों नीचे वाली स्टेटमेंट नहीं समझा रही है तो इसका मतलब ऑप्शन बी है, और अगर नीचे वाली स्टेटमेंट उसका क्यों हमें समझा रही है तो ऑप्शन ए होगा, राइट। चलिए, तो ये ए कब होता, इसका आंसर ए कब होता, जब नीचे लिखा रहता cells go in G naught phase due to, due to non formation और inadequate formation of some proteins like kinases and cyclin dependent kinases. Okay, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको पहले खुद सॉल्व करिए फटाफट, अब मेरे साथ आ जाइए, सॉल्व करिए। If a mitocyte has 10 picogram of DNA, mitocyte मतलब, माइटोसाइट मतलब ऐसा Cell जिसमें माइटोसिस होगा, Cell अंडरगोइंग माइटोसिस। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेकर आई हूं बेटा आपके लिए, जिससे आपका पूरा कॉन्सेप्ट खुलेगा। अब mitocyte has 10 picogram of DNA, ठीक है, एक ऐसा Cell जिसमें माइटोसिस होने वाला है उसमें 10 पिकोग्राम डीएनए है और उसमें 16 क्रोमोसोम है उसकी जीवन फेज में। Then which of the following is correct, तो हमें करेक्ट ढूंढना है। वो कह रहा है एक Cell है, ये Cell अभी अपनी जीवन फेज में है और अपनी जीवन फेज में इसके अंदर कितना डीएनए कंटेंट है, इसके अंदर 10 पिकोग्राम डीएनए कंटेंट है, तो आपको सही ढूंढकर निकालना है। तो ये कह रहा है S phase will have 5 picogram of DNA. अबे एस फेज में तो डीएनए कंटेंट दुगना हो जाता है, यानी कि एस फेज में तो कितना डीएनए कंटेंट होना चाहिए था, 20 पिकोग्राम। ये बात गलत है। The cell at anaphase stage will have 20 picogram of DNA and a total of 32 chromosomes. देखो क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, जो आपको जटिल सी स्टेटमेंट लग रही है उसे एक सेकंड के लिए छोड़ दो, पहले आसान स्टेटमेंट्स को रूल आउट कर लो फटाफट से। पहले नीचे वाला पढ़ लेते हैं। G two phase will have 8 chromosomes. क्यों भाई, हम जानते हैं कि क्रोमोसोम का नंबर तो बढ़ता ही नहीं है, एस फेज के बाद भी क्रोमोसोम का नंबर वही रहता है, सिर्फ डीएनए कंटेंट दुगना होता है भाई। तो क्रोमोसोम तो जितने जीवन फेज में है उतने ही जी टू फेज में होंगे, एस फेज में क्रोमोसोम थोड़ी ना बढ़े, तो आठ कहाँ सोलह ही होने चाहिए थे, गलत। The cell at metaphase will have ten picogram of DNA and a total of sixteen chromosomes. ये बात तो गलत हो गई बेटा, ये बात तो गलत हो गई। मेटाफेज पे टेन पिकोग्राम थोड़ी ना, बीस पिकोग्राम डीएनए होना चाहिए था, है ना, क्योंकि एस फेज में डीएनए कंटेंट दस से बीस हुआ है तो मेटाफेज में बीस पिकोग्राम डीएनए होगा, तो ये बात भी गलत है। तो मैंने सारी easy easy statement rule out कर ली। अब मैं इस वाली स्टेटमेंट को पढ़ती हूँ जो कि सही है, आंसर भी यही है। आ जाओ अब इसको पढ़ते हैं। The cell at metaphase, sorry anaphase stage will have twenty picogram of DNA and a total of thirty two chromosomes. ये बिल्कुल सही बात है। अब शायद काफी बच्चों को ये बात समझ में ना आई हो तो आ जाओ समझाती हूँ। देखो उसने क्या कहा, उसने कहा जीवन फेज की बात हो रही है, जीवन फेज में कितने क्रोमोसोम हैं ऐसे, जीवन फेज में ऐसे सोलह क्रोमोसोम है, सोलह, मैं सोलह बना नहीं रही, आप समझ जाओ, सोलह क्रोमोसोम है। और जीवन फेज में सारे सिंगल सिंगल बाजू वाले होंगे और डीएनए कंटेंट कितना है, दस पिकोग्राम। ठीक है बेटा। अब ये आया अपनी एस फेज में, अब ये आया एस फेज में, और हम जानते हैं कि एस फेज में क्रोमोसोम ऐसा हो जाता है, ऐसा, यानी कि हर एक क्रोमोसोम में कितने कितने क्रोमैटिड हो जाते हैं, दो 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 क्रोमैटिड, राइट। तो अब पहले जीवन फेज में सोलह क्रोमोसोम ऐसे थे सिंगल सिंगल क्रोमैटिड वाले, लेकिन एस फेज के बाद सोलह के सोलह क्रोमोसोम ऐसे हो जाएंगे दो दो क्रोमैटिड वाले। तो जीवन फेज में भी सोलह क्रोमोसोम है, एस फेज के बाद भी सोलह क्रोमोसोम है। फर्क ये है कि जीवन फेज में सोलह क्रोमोसोम ऐसे थे, लेकिन एस फेज के बाद ऐसे होंगे, और क्रोमोसोम का नंबर सेम है, यहां भी सोलह यहां भी सोलह, और डीएनए कंटेंट कितना हो गया, बीस पिकोग्राम। अब जी टू में भी यही सेम कंडीशन रहेगी, यही सेम कंडीशन, मेटाफेज में भी यही सेम कंडीशन रहेगी, ठीक। अब चलते हैं एनाफेज पे। जी टू फेज में यही सेम कंडीशन रहेगी, सोलह क्रोमोसोम ऐसे दो क्रोमैटिड वाले और डीएनए कंटेंट बीस पिकोग्राम, ऐसा ही मेटाफेज में रहेगा। एनाफेज में हम जानते हैं कि ये जो सोलह क्रोमोसोम है ये आपस में टूटे होंगे, जिसे हम स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर कहते हैं, है ना। तो क्या हुआ होगा बेटा, सेंट्रोमियर टूटा होगा, मेटाफेज पे क्या हुआ था? मेटाफेज पे ये सारे क्रोमोसोम्स जो हैं ऐसे सेंटर पर अलाइन हो गए थे। एनाफेज में क्या होता है? एनाफेज में ये एक क्रोमोसोम के दो क्रोमैटिड अलग हो जाएंगे। तो एनाफेज में मुझे चीजें कैसी दिखाई देंगी? ऐसी, 16 क्रोमोसोम ऊपर की तरफ और 16 क्रोमोसोम नीचे की तरफ, सिंगल सिंगल क्रोमैटिड वाले, सिंगल सिंगल क्रोमैटिड वाले। मेटाफेज पर ऐसा होगा। मेटाफेज पर 16 क्रोमोसोम है, यहां पर 16 क्रोमोसोम सेंटर पर हैं, दो दो क्रोमैटिड वाले। लेकिन एनाफेज पर बेटा क्या होता है? एनाफेज पे एक, एक जो क्रोमोसोम है सेंट्रोमियर टूटने के कारण, सेंट्रोमियर स्प्लिटिंग के कारण एक क्रोमोसोम के दो क्रोमैटिड अलग हो जाते हैं। और ncert साफ-साफ कह रही है कि जैसे ही एक सिंगल क्रोमोसोम के ये दो क्रोमैटिड अलग होते हैं तो अब मैं इसे क्रोमैटिड नहीं कहती हूं, अब मैं इसे डॉटर क्रोमोसोम कहती हूं, फ्यूचर डॉटर क्रोमोसोम। ये ncert की लाइन है कि एनाफेज के दौरान जब सेंट्रोमियर टूटता है और एक क्रोमोसोम के दो क्रोमैटिड अलग हो जाते हैं तो अब ये क्रोमैटिड क्रोमैटिड नहीं बल्कि फ्यूचर डॉटर क्रोमोसोम कहलाता है। तो 16 डॉटर क्रोमोसोम ऊपर की तरफ हैं, 16 नीचे हैं। तो आप देख पा रहे हो कि एनाफेज के दौरान पूरे के पूरे Cell में टोटल कितने क्रोमोसोम आपको नजर आ रहे हैं? 16 और 16 32। फर्क यह है कि यहां पर जो 32 क्रोमोसोम्स हैं, यहां पर जो 32 क्रोमोसोम्स हैं वो कैसे हैं? With single chromatid, with single chromatid. 32 chromosome है, लेकिन फर्क क्या है? 16 ऊपर है, 16 नीचे हैं, लेकिन कैसे क्रोमोसोम्स हैं यहाँ पे? ऐसे सिंगल क्रोमैटिड वाले 32 क्रोमोसोम प्रेजेंट हैं यहाँ पे। और पूरे के पूरे Cell में, पूरे के पूरे Cell में डीएनए कंटेंट कितना होगा बेटा? पूरे के पूरे Cell में डीएनए कंटेंट वही है 16, ये 10 ऊपर 10 नीचे, तो डीएनए कंटेंट वही 20 पिकोग्राम है। अब यहाँ पे एक तरह का क्वेश्चन और पूछा जाता है। यहाँ पे उसने पूछा पूरे Cell में, पूरे Cell में एनाफेज के दौरान कितने टोटल क्रोमोसोम है। तो अगर मैं पूरे Cell में देखूं तो एनाफेज के दौरान पूरे Cell में बत्तीस, थर्टी टू क्रोमोसोम्स हैं सिंगल क्रोमैटिड वाले, और पूरे Cell में टोटल डीएनए कंटेंट 20 पिकोग्राम है। 10 पिकोग्राम इस वाले पोल पे, 10 पिकोग्राम इस वाले पोल पे, बट गया ना।
लेकिन सवाल ऐसे भी पूछ सकता था वो कि एनाफेज के दौरान ईच पोल पे, हर एक पोल पे बताओ कितने क्रोमोसोम हैं। तो उसने अगर वो पूरे Cell में पूछ रहा है तो 32, लेकिन अगर वो इसी ऑप्शन को ऐसे बोलता कि एनाफेज के दौरान ईच पोल, ईच पोल पे कितने क्रोमोसोम है, तो जवाब क्या देते, 16 क्रोमोसोम, और ईच पोल पे डीएनए कंटेंट कितना होता, 10 पिकोग्राम। तो ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है। ठीक है बेटा, आ जाओ। तो ये स्टेटमेंट सही है, इसके लिए इसका आंसर बन जाएगा 2। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट बढ़िया क्वेश्चन, पहले खुद सॉल्व करो। The liquid endosperm of Cocos nucifera, Cocos nucifera is the scientific name of coconut. तो वो कह रहा है कि कोकोनट की जो एंडोस्पर्म होती है, जो लिक्विड एंडोस्पर्म होती है, जो आप नारियल पानी पीते हो, वो कैसे बनती है? ncert की लाइन है। Mitosis without involving cytokinesis, mitosis involving cytokinesis, amitosis without cytokinesis और माइटोसिस विद। ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, तो इसका आंसर हो जाएगा 1। ncert में साफ-साफ लिखा गया है कि ऐसी सिचुएशन जब माइटोसिस के बाद, राइट, ऐसी सिचुएशन जहां पर माइटोसिस में कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस ना हो, एम फेज में माइटोसिस के दौरान कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस ना हो, तो ऐसी स्टेज में मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन अराइज होती है, जिसे हम सिंसाइटियम कहते हैं। सिंसाइटियम, मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन, ncert की लाइन है साफ साफ। तो जो लिक्विड एंडोस्पर्म नारियल पानी हम पीते हैं वो फ्री न्यूक्लियर Division से बनता है। कैसे बनता है? वो liquid endosperm free nuclear division से बनती है, माने ऐसी Division जहां पे एम फेज के दौरान कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस तुरंत नहीं हो रहा है, और यहाँ ऐसी सिचुएशन को हम सिंसाइटियम कहते हैं। तो आंसर बन जाएगा ये। एमाइटोसिस क्या होता है बेटा? एमाइटोसिस बहुत ही सिंपल तरह का माइटोसिस होता है जो बैक्टीरिया में देखने को मिलता है, जहां पर कोई फेजेस नहीं होती, G one S G two prophase metaphase, ये कोई फेजेस नहीं होती। ऐसे सिंपल माइटोसिस को हम एमाइटोसिस कहते हैं। ना वहाँ पे स्पिंडल फाइबर्स बनते हैं, ना वहाँ पे कोई फेजेस देखने को मिलते हैं, बस जो उनका बैक, जो बैक्टीरियल डीएनए होता है वो सिंपली डिवाइड कर जाता है with the help of mesosome. चलिए, ये क्वेश्चन भी NEET में एक बार आया हुआ है कि बैक्टीरिया में एस फेज देखने को मिलती है। दैट स्टेटमेंट वाज रॉन्ग। नहीं, बैक्टीरिया में कोई फेजेस नहीं देखने को मिलती। The haploid cells divide by mitosis in, hmm, ये भी बड़ा मजेदार क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि जो माइटोसिस है वो हैप्लॉइड Cell में भी देखने को मिल सकता है, और उसके एग्जाम्पल बताओ। क्या वो एल्गी और फंजाई में देखने को मिल सकता है हैप्लॉइड Cell में? हाँ मिल सकता है। हनी बी में, हनी बी में यहाँ पे हमें मेल लिखना चाहिए, मेल हनी बी यानी कि drone, that would be more appropriate. Yes, drone में हैप्लॉइड Cell में होता है। जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स जो कि हमारे प्लांट्स हैं, वहां भी हैप्लॉइड Cell में माइटोसिस हो सकता है। तो सारे ही ठीक हैं, ऑल आर करेक्ट। आप ध्यान से सुनना बेटा, ncert की लाइंस बता रहे हैं आपको, ध्यान से सुनिएगा। ncert कहती है अगर हम एनिमल्स में बात करें, इन एनिमल्स, तो एनिमल्स में वो कह रहा है that mitosis is seen in, ध्यान से सुनना, mitosis is seen in diploid somatic cells. Animals के केस में माइटोसिस अक्सर देखने को मिलता है डिप्लॉइड सोमैटिक सेल्स में। डिप्लॉइड, मेरी बॉडी का हर एक Cell डिप्लॉइड है और सोमैटिक है, सिर्फ किसको छोड़कर, हमारे जर्म सेल्स को छोड़कर, रिप्रोडक्टिव सेल्स को छोड़कर, राइट, जो एग सेल्स हैं। तो बेटा जनरली एनिमल्स में जो माइटोसिस है वो डिप्लॉइड सेल्स में देखने को मिलता है और सोमैटिक सेल्स जो रिप्रोडक्टिव नहीं है। प्लांट्स में और लोअर प्लांट्स में आपका जो माइटोसिस होता है वो both haploid and diploid cells. ये बहुत ही प्यारी लाइन है और ये NEET में, ये वाली लाइन NEET में आने की संभावना बनी रहती है, both haploid and diploid cells. Plants में, लोअर प्लांट्स जैसे एल्गी में, फंजाई में, जहां पर उनकी बॉडी में आप, उनकी लाइफ Cycle में आपको हैप्लॉइड बॉडी भी देखने को मिल रही है, वहां भी माइटोसिस हो सकता है और डिप्लॉइड Cell में भी माइटोसिस हो सकता है। जैसे अगर मैं हायर प्लांट्स का एग्जाम्पल लूँ, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स, तो आपने sexual reproduction in flowering plant में पढ़ा होगा, आप आगे जाके पढ़ोगे कि जो माइक्रोस्पोर बनता है, माइक्रोस्पोर किसका प्रोडक्ट होता है, मियोसिस का। माइक्रोस्पोर एक हैप्लॉइड Cell होता है, लेकिन उस माइक्रोस्पोर में फिर माइटोसिस होकर पोलन ग्रेन बनता है, राइट। यानी कि प्लांट्स के केस में हैप्लॉइड Cell में भी माइटोसिस हो सकता है और डिप्लॉइड सेल्स में भी माइटोसिस हो सकता है, लेकिन एनिमल Cell में आपको जनरली डिप्लॉइड Cell में, लेकिन यहाँ पर एक्सेप्शन होती है और यहाँ एक्सेप्शन है ड्रोन्स। जो मेल हनी बी होती है आपको पता है उसकी मेन बॉडी हैप्लॉइड होती है और उसमें जो गैमीट होते हैं, जो हनी बी में मेल्स होते हैं, उसमें गैमीट भी माइटोसिस से ही बनते हैं, मियोसिस से नहीं बनते, क्योंकि उसके पास है ही हैप्लॉइड सेल्स, राइट। चलिए।
आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन है, इसको देखिए ध्यान से। The different shapes of chromosomes can be clearly studied during. देखो यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं, अगर आपको दो क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान से सुनना। अगर आपको मॉर्फोलॉजी ऑफ क्रोमोसोम स्टडी करनी है, मॉर्फोलॉजी माने क्रोमोसोम प्रॉपर कैसा होता है, उसके पास क्या-क्या स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो किस तरह का प्रॉपर दिखता है, अगर आपको पूरी पूरा डिटेल में जानना है तो उसके लिए जो बेस्ट फेज होती है वो मेटाफेज होती है। लेकिन अगर आपको क्रोमोसोम की डिफरेंट शेप्स के बारे में जानना होता है तो उसके लिए जो बेस्ट फेज होती है वो एनाफेज होती है, राइट। जैसे हम जानते हैं कि एनाफेज के दौरान एक ही क्रोमोसोम के जो दो क्रोमैटिड्स होते हैं वो टूट जाते हैं और टूटने के बाद ऑपोजिट पोल की तरफ मूव करते हैं। तो जब ये सिंगल क्रोमैटिड ऑपोजिट पोल की तरफ मूव कर रहा होता है, ये क्रोमैटिड देखो, एक क्रोमैटिड इधर गया, एक क्रोमैटिड इधर गया। अब ये वाला जो क्रोमैटिड है, सपोज ये क्रोमोसोम सपोज सब मेटासेंट्रिक था, यानी कि इसका जो सेंट्रोमियर है वो बिल्कुल बीचों बीच में नहीं बल्कि इधर था, यहाँ था। तो अब ये सेंट्रोमियर यहाँ है और जो स्पिंडल फाइबर है वो सेंट्रोमियर से अटैच्ड है और वो इसको पकड़ के ऐसे खींच खींच के लिए जा रहा है ऐसे यूँ। तो देखो कैसा हो जाएगा क्रोमोसोम ऐसा। स्पिंडल फाइबर ने तो इस क्रोमैटिड को कहाँ से पकड़ा हुआ है, सेंट्रोमियर से, यहाँ से, और यहाँ से खींच के ले जा रहा है ऐसे। तो जब खींच के ले जाएगा तो इसकी जो दोनों आर्म्स हैं वो ऐसी हो जाएँगी, ऐसी। तो देखो आपको शेप नजर आ रही है, शेप नजर आ रही है। तो ये बड़ी प्यारी लाइन है जो ncert में लिखी हुई है कि एनाफेज के दौरान जब जो क्रोमैटिड्स हैं वो ऑपोजिट पोल पर, जो फ्यूचर डॉटर, डॉटर क्रोमोसोम हैं ये ऑपोजिट पोल पर मूव कर रहे हैं, तो जो सेंट्रोमियर है इट मूव फॉरवर्ड, सेंट्रोमियर आगे आगे चलता है और जो ये बाजुएँ हैं, जो आर्म्स हैं, दे ट्रेल बिहाइंड, वो पीछे लटकी हुई आती हैं। तो सेंट्रोमियर को तो आगे की तरफ खींच लिया जाता है और जो आर्म्स हैं वो पीछे लटकी हुई आती हैं, जिसके चलते हमें क्रोमोसोम की शेप दिखाई देती है। मतलब अगर ये बिल्कुल बीचों बीच होता सेंट्रोमियर यहाँ पे, तो यहाँ से खींचता तो कैसा दिखाई देता, वी शेप दिखाई देता क्रोमोसोम। अगर थोड़ा ऊपर है तो कैसा दिखाई, मतलब अलग अलग शेप होंगी, वी शेप, आई शेप। अगर टीलोसेंट्रिक है ऐसे तो इधर से खींचेगा ऐसे, तो आई शेप हो जाएगा क्रोमोसोम, है ना। तो जो अलग अलग शेप है क्रोमोसोम की, V shape, J shape, L shape, I shape. V shape किस में दिखाई देगा आपको, प्रॉपर मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम में। आई शेप किस में दिखाई देगी, टीलोसेंट्रिक में। एल शेप किस में दिखाई देगी आपका, सब मेटासेंट्रिक में। और जे शेप किस में दिखाई देगी, एक्रोसेंट्रिक में। तो जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्रोमोसोम्स की शेप है वो आपको कहाँ दिखाई देगी, एनाफेज।
राइट। चलिए तो द, अब देखते हैं ये शेप्स जो है हमें कहां देखने को मिलेंगी। The alignment of chromosomes at the equator. Equator पे क्रोमोसोम का अलाइनमेंट कौन सी फेज में होता है? मेटाफेज में। इक्वेटर पर सारे क्रोमोसोम्स कहाँ अलाइन होते हैं? मेटाफेज पर। मेटाफेज में तो नहीं हमें देखने को मिलता। The poleward movement of chromosomes, chromosome poles की तरफ कौन सी फेज पे मूव करते हैं? एनाफेज में, यानी कि इस वाली लाइन में एनाफेज की बात हो रही है। The phase when Golgi complex and ER disappears, prophase की बात हो रही है। The phase when synthesis of amino acid of histone proteins occur, यानी कि एस फेज की बात हो रही है। तो ऑब्वियसली हम आंसर जानते हैं, इसने एनाफेज ना कह के सीधा सीधा कान को ऐसे पकड़ने की बजाय ऐसे पकड़ लिया। तो एनाफेज ना कह के ये कह दिया ऐसी फेज जिसमें क्रोमोसोम पोल्स की तरफ मूव करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा 2। चलिए next, which of the following is correct for anaphase. Anaphase के बारे में क्या सही है, आ जाइए देखते हैं। ये माइटोसिस की सबसे छोटी फेज है, हाँ ये सही बात है। Centromeres split and chromatids separate, इस केस में जो सेंट्रोमियर है वो टूट जाता है और एक क्रोमोसोम के दो क्रोमैटिड सेपरेट हो जाते हैं, ये बात सही है। Chromatid move towards the opposite pole, और ये क्रोमैटिड ऑपोजिट पोल की तरफ मूव करते हैं, ये बात भी सही है। तो ऑल ऑफ दीज। और इन्हीं क्रोमैटिड्स को हम क्या कहते हैं अकॉर्डिंग टू ncert, इन्हीं क्रोमैटिड्स को हम कहते हैं फ्यूचर डॉटर क्रोमोसोम्स। इन्हें जब ये सेपरेट हो जाते हैं, जब ये क्रोमैटिड सेपरेट होके ऑपोजिट पोल पर पहुंच जाते हैं, तो फिर हम इन्हें क्रोमैटिड्स नहीं कहते, फिर हम इन्हें फ्यूचर डॉटर क्रोमोसोम्स कहते हैं। चलिए नेक्स्ट, मैच द कॉलम करना है, आ जाइए। वेरी गुड, पहले खुद सॉल्व करो फिर मेरे साथ। प्रोफेज, प्रोफेज में क्या होता है? प्रोफेज में initiation of condensation of chromatin material हम जानते हैं, क्रोमैटिन मटेरियल कंडेंस होना शुरू हो जाता है। मेटाफेज, मेटाफेज में आपके जो सेंट्रो, आपके जो स्पिंडल फाइबर्स हैं वो काइनेटोकोर से अटैच हो जाते हैं, हम जानते हैं। मेटाफेज में जो क्रोमोसोम होता है उसका सेंट्रोमियर के चारों तरफ जो प्रोटीनेशियस डिस्क होती है काइनेटोकोर, उससे स्पिंडल फाइबर अटैच हो जाता है। एनाफेज, एनाफेज में हम्म, centromere of chromosome lie towards pole, अभी मैंने बताया सेंट्रोमियर जो होता है वो पोल की तरफ मूव करता है और जो आर्म्स है वो पीछे लटकी हुई आती हैं। सेंट्रोमियर ऑफ क्रोमोसोम, क्रोमोसोम का जो सेंट्रोमियर है वो आगे की तरफ मूव करता है और जो क्रोमोसोम की आर्म्स है वो पीछे लटकी हुई आती हैं। एनाफेज की बात हो रही है। Telophase, nucleolus, Golgi and ER reform.
ठीक है बेटा, तो प्रोफेज में हमारा आ जाएगा इनिशिएशन ऑफ कंडेंसेशन, तो सेकंड आ गया। मेटाफेज में spindle fibres get connected to kinetochore, anaphase में 3 है, telophase nucleolus Golgi reform. So 2 1 3 4 कहाँ पर है? 2 1 3 4, 2 1 3 4, यस, तो आंसर विल बी। चलिए नेक्स्ट, आहा बड़ा प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही मेहनत से और सोच समझ के बनाया आपके लिए क्वेश्चन। क्या कह रहा है आ जाइए देखते हैं। आई होप ग्राफ्स प्रॉपरली सीन है। Which of the following, which of the following graphs indicate the relative change in the amount of chloroplast DNA of a cell? आहा कितना प्यारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसी कौन सी फेज है जहां पर आपको क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो डीएनए है उसमें बदलाव, उसमें चेंज दिखाई देता है। तो हम अच्छे से जानते हैं बेटा कि जो क्लोरोप्लास्ट है वो दुगना होता है आपका जी टू फेज में। अधिकतर Cell ऑर्गेनलीज जो हैं वो जी वन फेज में दुगनी होती हैं, बट जो क्लोरोप्लास्ट है वो डुप्लीकेट होता है आपका जी टू फेज में, ये हमें पता है, राइट। और फिर आगे आगे एम फेज में वो बट जाएगा क्योंकि दोनों डॉटर सेल्स में उसको जाना है। तो आ जाओ देखते हैं कौन सा ग्राफ सही है। कितना प्यारा क्वेश्चन है, देखो ये तो बिल्कुल ही गलत है। वो क्या कर रहा है, वो यहाँ पे हाँ टू सी से फोर सी एस फेज में ही ले आ रहा है, एस फेज में ही ले आ रहा है, नहीं एस फेज में दुगना नहीं होता क्लोरोप्लास्ट का डीएनए, तो ये गलत। यहाँ पे देखो क्या कर रहा है, वो जीवन में ही दुगना कर दे रहा है क्लोरोप्लास्ट के डीएनए को और फिर घटा दे रहा है, गलत। यहाँ देखो, यहाँ उसने क्या किया, एस फेज तक बोला सेम है, जी टू में एकदम से बढ़ता है और फिर घटता है, घटता थोड़ी ना बेटा। उसने क्या किया, जी टू में एकदम से क्या किया, बढ़ाया और फिर एकदम से घटा दिया, फिर कांस्टेंट कर दिया। नहीं, यहाँ देखो, यहाँ देखो उसने क्या कहा है डी ऑप्शन में, ये जो आपका डीएनए कंटेंट है ये जी टू में एग्जैक्टली जी टू में जाके दुगना हो रहा है और फिर एम फेज में ग्रेजुअली डिक्रीज हो रहा है और अल्टीमेटली वो क्या होगा, दो डॉटर सेल्स में डिवाइड हो जाएगा, राइट। यहाँ पे ये, ये इससे ज्यादा अप्रोप्रिएट क्यों है, क्योंकि जो क्लोरोप्लास्ट के अंदर डीएनए है उसमें रेप्लिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और वो कंप्लीट कहाँ होता है आपका जी टू फेज में, जब क्लोरोप्लास्ट का डुप्लीकेशन। तो that is why this graph is most appropriate. Okay, चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा 4।
चलिए फ्रैग्मोप्लास्ट। अच्छा, यहाँ पे एक छोटा सा पॉडकास्ट मैं आपको दे देती हूँ इंटरफेज से रिलेटेड। तो इंटरफेज में तीन फेजेस आती हैं, जी वन फेज, एस फेज और जी टू फेज। जी वन फेज जो है वो इन तीनों में से पूरे इंटरफेज की सबसे बड़ी फेज जो होती है वो जी वन फेज होती है, जिसमें साइटोप्लाज्म में अच्छा खासा इंक्रीज होता है, साइटोप्लाज्म के अमाउंट में, प्रोटोप्लाज्म के अमाउंट में, यानी कि Cell ग्रोथ अच्छी खासी होती है। अधिकतर जो Cell ऑर्गेनलीज हैं वो यही दुगनी होती हैं, कुछ को छोड़कर, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, गोल्जी, इनको छोड़कर अधिकतर Cell ऑर्गेनलीज यही दुगनी होती हैं। यहाँ पर आरएनए जो है रेप्लिकेट, आरएनए जो है वो बनता है, सॉरी रेप्लिकेट नहीं, आरएनए बनता है, यानी कि यहाँ ट्रांसक्रिप्शन होता है, यहाँ प्रोटीन बनता है, यानी कि यहाँ ट्रांसलेशन होता है, एटीपी बनता है, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड्स बनाए जाते हैं, राइट। तो ये जीवन की फेज के बारे में याद हो गया। एटीपी बनाया जाता है, न्यूक्लियोटाइड्स बनाए जाते हैं, आरएनए ट्रांसक्रिप्शन यहाँ होता है, प्रोटीन ट्रांसलेशन यहाँ होता है, यहाँ पे आपका Cell ग्रोथ होता है, Cell साइज इंक्रीज होता है और most of the cell organelles यहीं दुगनी होती है, बस इससे बाहर कुछ नहीं आना। जीवन फेज का जो टाइम होता है वो फिक्स नहीं है। सबसे बड़ी जीवन फेज होती है ये तो तय है, लेकिन इसका जो टाइम है वो अलग-अलग सेल्स में अलग-अलग होता है। ऐसे सेल्स जो जल्दी-जल्दी डिवाइड करते हैं उनकी जीवन छोटी होती है, और ऐसे सेल्स जो बहुत कम डिवाइड करते हैं, बहुत जल्दी-जल्दी डिवाइड नहीं करते, उनकी जीवन बड़ी होती है, राइट। चलिए अब चलते हैं एस फेज पे। एस फेज में आपका मेन काम जो होता है वो होता है DNA replication, DNA duplication. DNA content दुगना हो जाता है, लेकिन क्रोमोसोम का नंबर वही रहता है, बस फर्क ये आता है कि क्रोमोसोम ऐसे से ऐसा हो जाता है, काउंट वो एक ही होता है। ये पहले भी एक क्रोमोसोम था, ये अब भी एक क्रोमोसोम है, फर्क ये है ये एक क्रोमोसोम एक क्रोमैटिड के साथ, ये एक क्रोमोसोम दो क्रोमैटिड। एस फेज में हिस्टोन प्रोटीन्स बनाए जाते हैं, और एस फेज में और क्या होता है बेटा, एस फेज में एनिमल Cell के अंदर साइटोप्लाज्म में सेंट्रोसोम डुप्लीकेशन भी किया जाता है। बस तीन चीजें याद रखनी है, DNA duplication, histone protein synthesis और एनिमल Cell में साइटोप्लाज्म के अंदर सेंट्रोसोम डुप्लीकेशन। फिर आता है G two phase. G two phase में आपका ट्यूबुलिन प्रोटीन बनाया जाता है और आरएनए और प्रोटीन सिंथेसिस वापस से चालू हो जाता है, साइटोप्लाज्मिक ग्रोथ वापस से चालू हो जाती है, और यहाँ पर कुछ Cell ऑर्गेनलीज दुगनी होती हैं जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और गोल्जी। ओके, तो आई होप आपको तीनों फेजेस याद हो गई होंगी। आगे चलते हैं, फ्रैग्मोप्लास्ट देखते हैं। फ्रैग्मोप्लास्ट प्लांट Cell में बनता है। कौन बनाता है फ्रैग्मोप्लास्ट को? फ्रैग्मोप्लास्ट को बनाता है mainly endoplasmic reticulum, Golgi body और माइक्रोट्यूब्यूल्स मिलकर। तो endoplasmic reticulum, Golgi body, microtubules, ये सब मिलकर एक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं during telophase in, uh, plant cell, जिसको हम फ्रैग्मोप्लास्ट कहते हैं, जिसमें मेन कंट्रीब्यूशन गोल्जी बॉडी का रहता है, मेन कंट्रीब्यूशन। तो ये फ्रैग्मोप्लास्ट क्या करता है, ये फ्रैग्मोप्लास्ट जो है Cell साइटोकाइनेसिस में हेल्प करता है। बीच में Cell प्लेट डालता है, बीचों बीच में प्लांट Cell के Cell प्लेट डालता है और फिर ये Cell प्लेट बाहर की तरफ ग्रो करती चली जाती है, फाइनली प्लांट Cell डिवाइड हो जाता है, राइट। चलिए आ जाइए देखते हैं। Helps in cell enlargement, phragmoplast cell को बड़ा करने में हेल्प करता है, नहीं, Cell को डिवाइड करने में। Formation occur during cytokinesis of bacterial cell, no, plant cell. Help in plant cytokinesis, yes, ये प्लांट में साइटोकाइनेसिस के दौरान हेल्प करता है। Formation occur during mitotic anaphase, no, anaphase के दौरान नहीं, ये टीलोफेज के दौरान बनता है। तो इसका आंसर हो जाएगा 4, राइट। तो यहाँ पे एक छोटा सा पॉडकास्ट दे देते हैं रिगार्डिंग साइटोकाइनेसिस। तो प्लांट Cell में साइटोकाइनेसिस फ्रैग्मोप्लास्ट की मदद से होता है, जहां पे फ्रैग्मोप्लास्ट बीचों बीच Cell प्लेट डालने में मदद करता है। ये Cell प्लेट बाहर की तरफ बढ़ती चली जाती है, यानी कि सेंट्रीफ्यूगली, कैसे सेंट्रीफ्यूगली ग्रो करती है और अल्टीमेटली प्लांट Cell डिवाइड हो जाता है। लेकिन एनिमल Cell में साइटोकाइनेसिस में हेल्प करते हैं माइक्रोफिलामेंट्स। आप जानते हो माइक्रोफिलामेंट साइटोस्केलेटन होता है। ये माइक्रोफिलामेंट्स क्या करते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को अंदर की तरफ धसा देते हैं और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ धसती रहती है, धसती रहती है, Cell फरो बना देती है, यानी कि यहाँ पर सेंट्रीपीटल मूवमेंट हो रहा है और अल्टीमेटली एनिमल Cell डिवाइड करता है। चलिए next, which stage is marked by terminalization of chiasmata. तो आपका माइटोसिस होता है खत्म और यहां से अब चालू हो जाता है मियोसिस। चलिए बेटा, तो अब बात करते हैं मियोसिस की। ये कह रहा है कौन सी ऐसी स्टेज है जहां पे टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा होता है। तो यानी कि हम सबसे पहले प्रोफेज 1 की बात कर लेते हैं, छोटा सा पॉडकास्ट आपको दे देते हैं। मियोसिस, मियोसिस से पहले भी प्रॉपर इंटरफेज होती है। मियोसिस होने से पहले G one S G two phase होगी जिसे हम इंटरफेज कहेंगे। फिर मियोसिस चालू हो जाएगा, यानी कि एम फेज चालू हो जाएगी। तो जो मियोसिस है, जो एम फेज है, वो फर्दर दो भागों में बटी हुई है, मियोसिस 1 और मियोसिस 2। मियोसिस 1 में सबसे पहले प्रोफेज 1 आती है जिसमें 5 स्टेजेस आती हैं। लाओ जरा पानी दे दो, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकिटीन, डिप्लोटीन, डायाकाइनेसिस। अब फटाफट से सबके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनते चलो। सबसे पहले आ जाता है लेप्टोटीन। लेप्टोटीन के दौरान condensation of chromatin material start हो जाता है। फिर आता है जाइगोटीन। जाइगोटीन के दौरान ऐसे सारे क्रोमोसोम्स जिनके ऊपर सेम जीन्स होती हैं और उनका साइज और स्ट्रक्चर एक जैसा होता है, वो जोड़े बना लेते हैं, यानी कि यहाँ पर होती है पेयरिंग, जिसे हम कहते हैं साइनाप्सिस, और होमोलोगस क्रोमोसोम्स जोड़े बना लेते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम्स जोड़े बना लेते हैं, राइट, ऐसे।
इस प्रोसेस को हम कहते हैं साइनेप्सिस। और यहाँ पर उनके बीच में बनाया जाता है साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। तो ये जोड़ा, ये जोड़ा क्या कहलाता है आप अच्छे से जानते हो, ये जोड़ा कहलाता है बाईवेलेंट। बाईवेलेंट क्यों? क्योंकि इसमें दो क्रोमोसोम्स हैं और ये दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं। और टोटल इसमें क्रोमैटिड कितने हैं? ये एक क्रोमोसोम है जिसमें दो क्रोमैटिड हैं, ये दूसरा होमोलोगस क्रोमोसोम जिसमें दो क्रोमैटिड, तो एक दो तीन चार, टोटल कितने क्रोमैटिड हैं? चार। इसीलिए इसे हम टेट्राड भी कहते हैं। तो जाइगोटीन के दौरान दो होमोलोगस क्रोमोसोम, कैसे? दो दो क्रोमैटिड वाले, ये एक होमोलोगस क्रोमोसोम, ये दूसरा होमोलोगस क्रोमोसोम, ये दोनों जोड़ा बना लेते हैं साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स की मदद से और बनता है बाइवेलेंट, जिसको हम कहते हैं टेट्राड। ये यूनिवेलेंट होता है। ऐसा क्रोमोसोम जिसके पास दो क्रोमैटिड होते हैं ये यूनिवेलेंट कहलाता है, यूनिवेलेंट। लेकिन अगर ऐसे दो क्रोमोसोम जोड़ा बना लें तो इसको हम टेट्राड और बाइवेलेंट। चलिए आगे चलते हैं। फिर आता है पैकिटीन। अब जो लाइन बोलने जा रही हूँ ध्यान से सुनना। जो जाइगोटीन में जो टेट्राड बना है वो बनता तो जाइगोटीन में है, लेकिन ढंग से दिखाई पैकिटीन में देता है। साफ साफ ncert में लिखा हुआ है। अगर आपसे कोई पूछे टेट्राड और बाइवेलेंट बनता कहाँ है तो जवाब होगा जाइगोटीन। टेट्राड और बाइवेलेंट दिखता कहाँ है तो जवाब होगा पैकिटीन। चलिए पहली इंपॉर्टेंट बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, पैकिटीन के दौरान होता है क्रॉसिंग ओवर। जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं उनके जो नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं उनके बीच में एक्सचेंज होता है with the help of recombination nodule, और इसे हम कहते हैं रिकॉम्बिनेशन या क्रॉसिंग ओवर। उसके बाद आता है डिप्लोटीन। डिप्लोटीन में क्या होता है कि ये जो होमोलोगस जोड़े थे इनके बीच में जो साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स है ये घुलना शुरू हो जाता है, राइट। इसे हम कहते हैं डिसोल्यूशन ऑफ साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। तो डिप्लोटीन के दौरान जो साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स है वो घुल जाता है, यानी कि जो दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम्स थे वो अलग हो जाते हैं। ऐसे थे ना, यहाँ एक एक और समझ लो, एक एक क्रोमेटिड और है, तो ये दो होमोलोगस क्रोमोसोम थे, ऐसे थे, इनके बीच में क्रॉसिंग ओवर हुई, ठीक है, पैकेटीन में। फिर ये जो इनके बीच में साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स था जो उनको जोड़े हुए था ये घुल गया, तो ये अलग हो गए, लेकिन अभी भी ये उस पॉइंट पर जुड़े हुए रह गए जहां पर क्रॉसिंग ओवर हुई थी, और इस पॉइंट को हम कहते हैं कियाज्मेटा। तो डिप्लोटीन में क्या होता है कि दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स घुलने की वजह से अलग हो जाते हैं, लेकिन वो वहां जुड़े रह जाते हैं जहां पर क्रॉसिंग ओवर हुआ था, यानी कि कियाज्मेटा पर, और एक्स शेप स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो क्वेश्चन सीधा आता है, कौन सी ऐसी स्टेज है जहां पे आपको क्रोमोसोम एक्स शेप स्ट्रक्चर बनाते हुए नजर आते हैं? डिप्लोटीन। साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स घुलता कहाँ है? डिप्लोटीन। और जो हम ह्यूमंस होते हैं और कुछ वर्टिब्रेट्स होते हैं वहां पे डिप्लोटीन कुछ महीनों या कुछ सालों तक जो है वो रुकी रह जाती है, जिसको हम डिक्टायोटीन।
फिर आता है डायाकाइनेसिस। डायाकाइनेसिस में क्या होता है? टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा, माने कि ये जो कियाज्मेटा आपको नजर आ रहा है यहाँ पे, ये खिसकता चला जाता है और अल्टीमेटली यहाँ पहुँच जाता है, जिस पॉइंट पर दोनों क्रोमोसोम अभी भी जुड़े हुए हैं, जिसको हम कियाज्मेटा कह रहे हैं। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं Cell Cycle में, तो ये क्रोमोसोम्स और ज़्यादा कंडेंस होते हैं, जिसकी वजह से, इनके सुखड़ने की वजह से ये कियाज्मेटा ऐसे स्लिप ऑफ हो जाता है। क्या हो जाता है? स्लिप ऑफ हो जाता है, माने टर्मिनल एंड की तरफ, ऊपर वाले सिरे की तरफ खिसक जाता है। इसे बोलते हैं टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा। अल्टीमेटली डायाकाइनेसिस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियोलस सब गायब हो जाता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी बॉडी, ये सब गायब हो जाते हैं और प्रोफेज वन का एंड हो जाता है। तो चलिए, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी प्रोफेज वन। तो टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा कहाँ हो रहा है? टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा हो रहा है डायाकाइनेसिस। ओके, चलिए next, the bivalents get arranged on the equatorial plate. जो बाइवेलेंट बने वो सारे के सारे इक्वेटर पर अरेंज हो जाते हैं, सारे के सारे बायावेलेंट। बायावेलेंट मतलब एक क्रोमोसोम और ये दूसरा, ये एक बायवेलेंट है, सारे सेंटर पर अरेंज हो जाते हैं। ऑब्वियसली बायवेलेंट सेंटर पर कहाँ अरेंज होते हैं? मेटाफेज वन। तो मेटाफेज में सारे बायवेलेंट्स सेंटर पर अरेंज हो जाते हैं, मेटाफेज वन, राइट। मेटाफेज टू पे बाइवेलेंट थोड़ी ना अरेंज होते हैं, मेटाफेज वन पे यूनिवेलेंट्स अरेंज होते हैं, राइट। तो बाइवेलेंट सेंटर पर अरेंज होते हैं मेटाफेज वन में और यूनिवेलेंट सेंटर पर अरेंज होते हैं मेटाफेज टू में, क्योंकि मेटाफेज टू मियोसिस टू बिल्कुल माइटोसिस जैसा होता है। चलिए next, read the following statement and choose the correct one for bivalent. Bivalent के बारे में क्या बात सही है ये हमें ढूंढ के निकालनी है। तो चलो बताओ फटाफट से क्या चीज सही है यहाँ पे। These are formed during zygotene. Bivalent zygotene के दौरान बनता है, हाँ ये बात सही लगती है मुझे। One bivalent is actually four chromosomes put together. एक बाइवेलेंट में चार क्रोमोसोम आते हैं, भक पागल समझो क्या, एक बाइवेलेंट में दो होमोलोगस क्रोमोसोम, गलत। Bivalents are more clearly visible during pachytene. Bivalent बनते तो जाइगोटीन में है, पर ढंग से दिखाई कहाँ देते हैं? पैकेटीन में। ncert की लाइन है, सही बात। A human somatic cell forms 23 bivalents. एक ह्यूमन सोमैटिक Cell में तेईस बाइवेलेंट्स होते हैं। हम जानते हैं कि बाइवेलेंट का मतलब है जोड़ा, और हमारे पास कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? 46 क्रोमोसोम्स, राइट। तो अगर हमारे पास 46 क्रोमोसोम है तो 23 जोड़े होंगे, ऑब्वियस सी बात है। एक बाइवेलेंट में एक जोड़े में दो क्रोमोसोम होते हैं, तो हमारे पास छियालीस, 46 क्रोमोसोम्स हैं, तो हमारे पास 23 बाइवेलेंट्स होंगे, सही बात है। लेकिन फिर भी मैं कह रही हूँ ये स्टेटमेंट गलत है। सर में खुजली हुई, मैम ये स्टेटमेंट गलत क्यों है? 23 बाइवेलेंट तो 46 क्रोमोसोम। अबे बुड़बक, क्या लिखा हुआ है? ह्यूमन सोमैटिक Cell. आया ना मजेदार ट्रिकी क्वेश्चन, क्या लिखा हुआ है? ह्यूमन सोमैटिक Cell बाबू, सोमैटिक Cell. सोमैटिक Cell में थोड़ी ना मियोसिस होता है, सोमैटिक Cell में तो माइटोसिस होता है, और बाइवेलेंट्स मियोसिस के दौरान बनते हैं, माइटोसिस के दौरान नहीं। तो ह्यूमन सोमैटिक Cell में माइटोसिस होगा और वहां कोई बाइवेलेंट्स नहीं बनेंगे। हाँ, अगर ये यहाँ पे ये लिखता अ ह्यूमन मियोसाइट, मियोसाइट एक ऐसा Cell होता है, एक ऐसा डिप्लॉइड Cell होता है जिसमें मियोसिस हो सकता है। तो एक ऐसा डिप्लॉइड Cell जिसमें मियोसिस हो सकता है उसे हम मियोसाइट कहते हैं। जैसे कि हमारे गोनाड्स में, हमारे रिप्रोडक्टिव पार्ट्स में जो, अ, जर्म सेल्स प्रेजेंट होते हैं उन्हें मियोसाइट्स कहते हैं। सोमैटिक Cell में तो मियोसिस होता ही नहीं, राइट। ट्रिकी। आगे देखते हैं, the complex formed by a pair of synapsed non homologous chromosome is called bivalent. बात पागल समझो क्या? बाइवेलेंट में होमोलोगस क्रोमोसोम्स आते हैं, नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम कभी जोड़ा नहीं बना, गलत। तो कितनी स्टेटमेंट सही हो गई? पहली और तीसरी, बाकी की तीनों गलत हैं। इसका आंसर बन जाएगा थर्ड। चलिए next, a homologous pair of chromosome, एक बाइवेलेंट के अंदर जो होमोलोगस जोड़ा होता है क्रोमोसोम का, उसके बारे में क्या सही है ढूंढ के निकालते हैं। Have exact same genes although may have different alleles. हाँ सही बात है, होमोलोगस क्रोमोसोम कौन से क्रोमोसोम होते हैं? जो बिल्कुल एक जैसे होते हैं, जिनका साइज एक जैसा होता है, जिनका स्ट्रक्चर एक जैसा होता है। अगर ये मेटासेंट्रिक तो ये भी मेटासेंट्रिक। अगर इस वाले क्रोमोसोम पर यहाँ प्लांट हाइट की जीन है तो इस वाले क्रोमोसोम पे भी एग्जैक्ट इसी पोजीशन पर प्लांट हाइट की जीन होगी। तो ये दोनों क्रोमोसोम होमोलोगस क्रोमोसोम तब कहलाएंगे जब इन पर बैठी जीन्स भी बिल्कुल एक जैसी होंगी, इनका साइज भी बिल्कुल एक जैसा होगा और इनका स्ट्रक्चर भी बिल्कुल एक जैसा। इन दोनों क्रोमोसोम पर बैठी जो जीन्स हैं वो सेम होती हैं, लेकिन उनकी अलील डिफरेंट हो सकती है। माने ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर प्लांट हाइट की जीन कैपिटल टी फॉर्म में हो और यहाँ पर प्लांट हाइट की जीन स्मॉल टी फॉर्म में हो। हाँ, तो ये वाली बात सही है।
Identical in size and appearance, हाँ वो दिखते भी एक जैसे, उनका साइज भी एक जैसा होता है। Separate and move to opposite poles during mitotic division, भक, ये कह रहा है जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं वो अलग हो जाते हैं और ऑपोजिट पोल्स पर चले जाते हैं ड्यूरिंग माइटोटिक Division. नहीं, माइटोटिक नहीं, मियोसिस के दौरान ऐसा, तो ये लाइन गलत, तो इसका आंसर बन जाएगा बोथ 1 एंड 2। चलिए, in the prophase 1 of meiosis, okay, a meiocyte has 16 picogram of DNA. The amount in a gamete will be. <sighs> Okay. Hmm. Nice. अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सोचो। वो कह रहा है प्रोफेज 1 पे एक Cell के अंदर 16 पिकोग्राम डीएनए, प्रोफेज 1 पे, अच्छा क्वेश्चन है बहुत, एक Cell के अंदर कितना डीएनए है? 16 पिकोग्राम डीएनए। ठीक है, इमेजिन करो प्रोफेज 1, राइट, क्या होगा, जोड़े होंगे। सपोज मैं 4 क्रोमोसोम का एग्जाम्पल लेके बता रही हूँ, 4 क्रोमोसोम में इतना डीएनए कंटेंट, राइट, 4 क्रोमोसोम कितने जोड़े बनाएँगे? 2, एक जोड़ा ये। सपोज हम ये मानकर चल रहे हैं कि एक, एक Cell के पास 4 क्रोमोसोम है और डीएनए कंटेंट 16 है। प्रोफेज 1 में ये कंडीशन है, तो अल्टीमेटली जब इसमें मियोसिस खत्म हो जाएगा तो जो गैमीट्स बनेंगे के पास कितना होगा डीएनए कंटेंट। तो ये प्रोफेज 1 है, ये मेटाफेज 1 पे जाएगा। मेटाफेज 1 पे क्या होगा, ये दोनों जोड़े सेंटर पर अरेंज हो जाएँगे ऐसे, एक जोड़ा एक जोड़ा और ये दूसरा जोड़ा। ठीक है, ये मेटाफेज हो जाएगी, ये क्या हो जाएगी, मेटाफेज 1। ठीक है बेटा, मेटाफेज 1, राइट। फिर मेटाफेज 1 में भी कितना डीएनए कंटेंट है, 16। प्रोफेज 1 में, मेटाफेज 1 में 16 डीएनए कंटेंट है, हमने कहीं कुछ है तो है नहीं। फिर एनाफेज पे क्या होगा, ये ऊपर चला जाएगा, ये नीचे चला जाएगा, यानी कि 8 पिकोग्राम डीएनए ऊपर, 8 पिकोग्राम डीएनए नीचे। कहाँ, एनाफेज 1 पे। देखो एनाफेज 1 की अगर बात करूं तो क्या होगा, जोड़े में से एक क्रोमोसोम ऊपर चला गया, ऐसे हो गया, तो यानी कि 8 पिकोग्राम इस वाले पोल पे और 8 पिकोग्राम इस वाले पोल पे। फिर क्या होगा, अल्टीमेटली मियोसिस 1 खत्म होगा तो 2 डॉटर Cell बनेंगे, है ना। मियोसिस 1 खत्म हो जाएगा बेटा तो 2 डॉटर Cell मिलेंगे हमें और दोनों डॉटर Cell के पास ये कंडीशन होगी, इस वाले के पास आठ पिकोग्राम डीएनए, इस वाले के पास आठ पिकोग्राम डीएनए। अब इन दोनों में मियोसिस टू होगा, है ना, इन दोनों डॉटर Cell में आगे क्या होगा, मियोसिस टू। क्या होगा बेटा, मियोसिस टू होगा, राइट। समझ में आ गया ना, आठ पिकोग्राम ऊपर आठ पिकोग्राम नीचे। तो अब क्या होगा, मियोसिस टू होगा। और मियोसिस टू बिल्कुल कैसा होता है, माइटोसिस जैसा। मियोसिस टू बिल्कुल कैसा होता है, माइटोसिस जैसा। तो देखो अब ये मेटाफेज वन की अगर मैं बात करूं तो मेटाफेज वन पे दोनों क्रोमोसोम कैसे अरेंज हो जाएंगे, ऐसे, है ना, मेटाफेज वन सॉरी टू पे। मतलब ये क्वेश्चन बहुत आसान है, सेकंड्स में हो जाएगा, लेकिन मैं पूरा डिटेल में आपको समझा रही हूँ। एनाफेज पे क्या होगा, अगर मैं एनाफेज वन की बात करूं तो एनाफेज वन पे ये क्रोमैटिड ऊपर ये क्रोमैटिड नीचे, है ना बाबूजी। तो देखो क्या होगा, दो तीन चार, जो अल्टीमेटली चार डॉटर डॉटर क्रोमोसोम बनेंगे, इसमें क्या होगा, ये ऊपर ये ऊपर, है ना, भाई सिंपल सी बात है, ये क्रोमैटिड टूटा ये ऊपर चला गया, यहाँ से क्रोमैटिड टूटा ऊपर चला गया, ये नीचे आ गया ये नीचे आ गया, तो चार पिकोग्राम डीएनए कंटेंट ऊपर और चार पिकोग्राम नीचे, सिंपल सी बात है बाबू। इस वाले डॉटर Cell में आठ पिकोग्राम डीएनए था, अब इसमें एनाफेज हुई तो ये दो क्रोमैटिड ऊपर चले जाएंगे, ये दोनों नीचे आ जाएंगे, यानी कि चार पिकोग्राम ऊपर चार पिकोग्राम नीचे, है ना। ऐसे यहाँ पे चार पिकोग्राम ऊपर चार पिकोग्राम नीचे, तो अल्टीमेटली इन चारों डॉटर सेल्स में कितना कितना हो जाएगा, चार चार पिकोग्राम। बात समझ में आ गई ना, चार चार पिकोग्राम। तो सोलह प्रोफेज में था, प्रोफेज वन में सोलह पिकोग्राम था। फिर जब मियोसिस टू कंप्लीट हुआ, मियोसिस वन सॉरी ओ मियोसिस वन कंप्लीट हुआ तो दोनों डॉटर Cell में आठ आठ पिकोग्राम हो गया। फिर जब मियोसिस टू कंप्लीट होगा तो चारों डॉटर Cell कितना पिकोग्राम रह जाएगा, चार चार पिकोग्राम। आंसर कितना आ जाएगा, वन, फोर पिकोग्राम। बात समझ में आ गई मेरे बच्चों? ठीक है, चलिए, कोई दिक्कत, क्लियर है? चलिए आगे चलेंगे। The number of bivalents are twenty. Bivalents किसी भी Cell में बीस बता रहे हैं, राइट।
बाइवेलेंट्स 20 है बेटा मेरे, what will be the number of chromosomes during anaphase 2 at each pole? देखो कितने प्यारे प्यारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, इन सारे क्वेश्चन से आपके कॉन्सेप्ट खुल जाएंगे एकदम। नंबर ऑफ बाइवेलेंट्स कितने बता रहा है बेटा, 20 बता रहा है, और बाइवेलेंट अगर 20 है तो ऑब्वियस सी बात है नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हो जाएंगे, 40। नंबर ऑफ क्रोमोसोम 40 हो जाएंगे ना बेटा। तो बोल रहा है कि what will be the number of chromosomes during anaphase. अब देख ध्यान दे, कितनी प्यारी बात है। वो कह रहा है बाइवेलेंट 20 है, बाइवेलेंट 20 है, 20 बाइवेलेंट, यानी कि जो जोड़े हैं ऐसे जोड़े कितने हैं Cell में, 20 जोड़े हैं, 20। मुझे समझ में आ गया। क्रोमोसोम कैसे होंगे, अभी ऐसे होंगे ना भाई, प्रोफेज 1 में जहां बाइवेलेंट बनता है वहां क्रोमोसोम ऐसे होते हैं ना, दो दो बाजू वाले, सॉरी दो दो क्रोमैटिड वाले, तो दो दो क्रोमैटिड वाले क्रोमोसोम्स हैं, ऐसे क्रोमोसोम, और ऐसे 20 जोड़े हैं, यानी कि 40 क्रोमोसोम है। चलो जी 40 क्रोमोसोम। अब ये मेटाफेज पे सारे अलाइन होंगे, फिर एनाफेज, एनाफेज 1 में क्या सिचुएशन होएगी, मैं क्यों इसे इतना एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। एनाफेज में क्या होगा, इन दोनों जोड़ों में से एक ऊपर और एक नीचे, तो एक क्रोमोसोम दो क्रोमैटिड वाला ऊपर और एक क्रोमोसोम दो क्रोमैटिड वाला नीचे, यानी कि एनाफेज 1 पे 20 बाइवेलेंट है ना, हाँ, तो 20 क्रोमोसोम ऊपर और 20 क्रोमोसोम नीचे, है ना बेटा। देख 20 क्रोमोसोम ऊपर होंगे और 20 क्रोमोसोम नीचे होंगे, टोटल 40 क्रोमोसोम, जिसमें से 20 ऊपर चले गए, 20 नीचे आ गए। तो एनाफेज 1 पे टोटल Cell में 40 क्रोमोसोम है। एनाफेज 1 में Cell में टोटल 40 क्रोमोसोम है, 20 ऊपर 20 नीचे। चलो अब अल्टीमेटली टीलोफेज होएगी और दो डॉटर Cell बन जाएंगे। तो जो दो डॉटर Cell बनेंगे उनके पास 20-20 क्रोमोसोम होंगे, ऐसे वाले, दो दो क्रोमैटिड वाले। इस वाले डॉटर Cell के पास भी 20 क्रोमोसोम और इस वाले डॉटर Cell के पास भी 20 क्रोमोसोम, है ना बेटा। दो डॉटर Cell बने, 20-20 क्रोमोसोम दोनों के पास। अब इनमें हो जाएगा मियोसिस 2, और मियोसिस 2 तो बिल्कुल माइटोसिस जैसा होता है। तो ये 20 क्रोमोसोम कहाँ अरेंज होंगे, मेटाफेज पर। फिर मेटाफेज में अरेंज होने के बाद एनाफेज में क्या सिचुएशन आएगी बेटा, देख इमेजिन कर, ये 20 क्रोमोसोम मेटाफेज पर अलाइन हुए होंगे।
बीस क्रोमोसोम मेटाफेज पर अलाइन हुए होंगे, है ना, जिसमें से क्रोमैटिड टूटेगा एनाफेज वन पे, तो क्या टूटते हैं, क्रोमैटिड टूटते हैं ना बेटा, सॉरी एनाफेज वन कह रही हूँ, एनाफेज टू पे, सॉरी सॉरी। इमेजिन करो ये वाला डॉटर Cell और ये वाला डॉटर Cell, दोनों के पास 20-20 क्रोमोसोम है, तो इस वाले डॉटर Cell में 20 के 20 क्रोमोसोम मेटाफेज पर अलाइन हो जाएंगे, 20 के 20 क्रोमोसोम, और फिर एनाफेज टू में क्या होगा, ये टूटेंगे, और जब ये टूटेंगे तो 20 ऐसे क्रोमोसोम सिंगल क्रोमैटिड वाले ऊपर की तरफ और 20 ऐसे क्रोमोसोम सिंगल क्रोमैटिड वाले नीचे की तरफ। सिंपल समझ में आ गया ना। मेटाफेज टू में 20 क्रोमोसोम दो क्रोमैटिड वाले सेंटर पर अलाइन हो जाएंगे, फिर एनाफेज टू में ये टूटेंगे ऐसे, तो 20 क्रोमोसोम ऐसे ऊपर की तरफ, 20 नीचे की तरफ। तो देख ध्यान दे, एनाफेज टू में टोटल कितने क्रोमोसोम्स हैं, 40। भाई जब ये अभी मैंने तुम्हें थोड़ी देर पहले बताया था कि जब एक ही क्रोमोसोम के दो क्रोमैटिड टूट जाते हैं और वो ऑपोजिट पोल पर पहुंच जाते हैं, तो फिर मैं उन्हें क्रोमैटिड नहीं कहती, मैं उन्हें क्रोमोसोम ही कहती हूँ। तो एनाफेज टू पर जब सेंट्रोमियर स्प्लिटिंग हो गई तो 20 क्रोमोसोम तेरे को ऊपर दिख रहे हैं, 20 क्रोमोसोम नीचे दिख रहे हैं, तो टोटल Cell में कितने क्रोमोसोम हैं, 40। और अगर वो पूछे कि हर एक पोल पर कितने क्रोमोसोम है, तो देख हमने कहां से शुरुआत करी थी, उसने कहा कि 20 बाइवेलेंट है यानी कि 40 क्रोमोसोम है, ऐसे वाले दो दो बाजू वाले 40 क्रोमोसोम है, दो दो क्रोमैटिड वाले 40 क्रोमोसोम है। तो एनाफेज वन पे ये हुआ कि 20 ऊपर 20 नीचे, कैसे, दो दो क्रोमैटिड वाले। फिर मियोसिस टू में जब एंट्री ली हमने तो एनाफेज टू पर 20 क्रोमोसोम ऊपर 20 क्रोमोसोम नीचे, कैसे, कैसे मेरे बेटा, सिंगल क्रोमैटिड वाले। चल तो जवाब क्या होगा, What will be the number of chromosomes during anaphase 2 at each pole? At each pole, हर एक पोल पे पूछ रहा है वो। टोटल मैंने तेरे को बता दिए 40 है, लेकिन उसने एक पोल पर पूछा है, एक पोल पर कितना होगा, 20। आंसर होगा 4। अगर वो पूरे Cell में पूछता, अगर वो ये पूछता कि एनाफेज टू में पूरे Cell में कितने क्रोमोसोम है, तो आप जवाब देते 40, और उसने पर पोल पूछा है तो 20। और ये कैसे क्रोमोसोम हैं, ये वाले क्रोमोसोम सिंगल क्रोमैटिड वाले हैं, भले ही सिंगल क्रोमैटिड वाले हों, हैं तो क्रोमोसोम ही, गिनेंगे तो हम उन्हें क्रोमोसोम ही, लेकिन ये वाले जो 20 बाइवेलेंट है ये टू क्रोमैटिड्स वाले थे, डबल क्रोमैटिड वाले। बात समझ में आ गई ना?
तो इस तरह के क्वेश्चन देखो कितना कॉन्सेप्ट खोलते हैं। एक Cell जिसमें हमने चालू किया, ऐसे 20 ऐसे बाइवेलेंट थे, यानी कि ऐसे 40 क्रोमोसोम थे, तो एनाफेज 2 पर पूरे Cell में ऐसे 40 क्रोमोसोम होंगे, पूरे Cell में एनाफेज 2 पर ऐसे 40 क्रोमोसोम होंगे और एक पोल पर ऐसे 20 क्रोमोसोम होंगे। क्यों? मैंने तुम्हें पूरा डिटेल में। चलिए आगे चलेंगे। How many chromosomes will be found in a cell at anaphase 2 having 2n is equal to 25? वो कह रहा है एक डिप्लॉइड Cell है जिसमें 50 क्रोमोसोम है और उसमें मियोसिस हो गया, राइट। सिंपल सी बात है बेटा, अभी बताया। देखिए यहाँ, यहाँ बाइवेलेंट कितने थे, 20, यानी कि 40 क्रोमोसोम थे। तो एनाफेज 2 पे पर पोल पे कितने क्रोमोसोम आए, 20। देखिए यहाँ क्या कह रहा है, यहाँ कह रहा है 50 क्रोमोसोम है, 50 क्रोमोसोम कितने हैं, 50, तो बाइवेलेंट कितने होंगे, 25, 25 बाइवेलेंट्स होंगे, 25 जोड़े होंगे, है ना। अब इमेजिन कर, 25 जोड़े, यहाँ 20 जोड़े थे, यहाँ 20 जोड़े थे, यहाँ 25 जोड़े हैं। वो एनाफेज 2 पर पूरे Cell में पूछ रहा है, पूरे Cell में। बेटा यहाँ 20 जोड़े थे, 20 जोड़े यानी कि 40 क्रोमोसोम, समझ गए, 20 जोड़े यानी कि 40 क्रोमोसोम थे। 40 क्रोमोसोम जब यहाँ थे, कहाँ, प्रोफेज 1 में, तो एनाफेज 2 में हर एक पोल पर कितने क्रोमोसोम निकले हमारे, 20, और अगर पूरे Cell में पूछता तो 40। क्यों निकले? क्योंकि फर्क ये है, यहाँ वो ऐसे थे लेकिन यहाँ एनाफेज 2 पर वो ऐसे होंगे, पर नंबर तो सेम है, नंबर तो सेम है। समझ रहे हो बात को, समझो, आई होप समझ रहे हो। तो अगर यहाँ बेटा 20 जोड़े यानी कि 40 क्रोमोसोम थे, तो एक पोल पे 20 क्रोमोसोम थे, यानी कि टोटल Cell में 40 क्रोमोसोम थे। तो यहाँ अगर 50 क्रोमोसोम है तो ऑब्वियसली, तो ऑब्वियसली बेटा आंसर क्या बनेगा, 1। और ऐसा क्यों होगा समझ जाओ, बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन की तरह है। 50 क्रोमोसोम है तो 25 जोड़े बनेंगे। एनाफेज 1 पे क्या होगा, 25 ऊपर की तरफ, 25 नीचे की तरफ, कैसे, ऐसे ऐसे। फिर मियोसिस 2 जब होगा, मियोसिस 2 जब होगा तो 25 क्रोमोसोम में से ऐसे 25 क्रोमोसोम होंगे ना मेटाफेज 2 पे, तो ऐसे वाले 25 इधर, ऐसे वाले 25 इधर, तो टोटल Cell में कितने क्रोमोसोम होंगे, ऐसे वाले 50। आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, चलिए प्रोफेज वन, प्रोफेज वन पहले जल्दी से पॉज करो, सॉल्व करो, फिर मेरे साथ। प्रोफेज वन हैव फाइव सब फेजेस। हाँ, मेटाफेज टू, मेटाफेज टू में सिंगल मेटाफेजिक प्लेट बनती है। वही बेटा माइटोसिस के जैसा ही है मियोसिस, तो माइटोसिस में सेंटर पर एक ही प्लेट बनती है, लेकिन मेटाफेज वन सेंटर पर दो प्लेट बनती है। एनाफेज टू सेंट्रोमियरिक Division, तो आप जानते हो ना एनाफेज वन के दौरान सेंट्रोमियर स्प्लिटिंग नहीं होती, वहां पे एक ही क्रोमोसोम के क्रोमैटिड अलग नहीं होते बल्कि होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं। तो एनाफेज वन पे सेंट्रोमियर स्प्लिटिंग नहीं होती, वहां पर सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम होता है। लेकिन एनाफेज टू माइटोसिस के एनाफेज जैसा है जहां पे सेंट्रोमियर स्प्लिट करता है और क्रोमैटिड सेपरेशन होता है। मेटाफेज वन, मेटाफेज वन में सिंगल मेटाफेजिक, मेटाफेज वन में डबल मेटाफेजिक प्लेट, ठीक है, दो मेटाफेजिक प्लेट बनती है, होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं ना। चलिए तो one three to four, one three to four. चलो नेक्स्ट असर्शन और रीजन, चलिए इसको सॉल्व करते हैं, वैसे ही सोचेंगे जैसे पहले सोच रहे। The number of bivalent is half the total number of chromosome of a species. वो कह रहा है किसी भी स्पीशी में जितने टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं मियोसिस के दौरान उसके आधे नंबर के बाइवेलेंट्स बनते हैं। हाँ, अगर चालीस क्रोमोसोम है तो बीस बाइवेलेंट बनेंगे, तो ये बात सही है। Bivalents are formed during zygotene, bivalents zygotene के दौरान बनते हैं, बात भी सही है। अब मैं कंफ्यूज हो रही हूँ, मैं इसका आंसर ए दूं या बी दूं, तो हमें कैसे सोचना है? हमें ऊपर लिखी हुई स्टेटमेंट का क्यों जानना है, क्यों? अगर नीचे लिखी स्टेटमेंट उसके क्यों को समझा रही है, यानी कि उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन, तो ऊपर वाली बात कह रही है कि अगर किसी स्पीशीज में एक्स नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं तो उसमें बाइवेलेंट्स एक्स बाई टू होंगे। क्यों? क्योंकि एक बाइवेलेंट में दो chromosome, one bivalent contains two chromosome. इसका रीजन ये होता, भाई बाइवेलेंट आधे क्यों होते हैं टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम से? क्योंकि एक बाइवेलेंट में दो क्रोमोसोम होते हैं। तो इसका रीजन क्या होता? इसका रीजन होता because one bivalent contains two homologous chromosome, इसीलिए जितने क्रोमोसोम होते हैं उसके आधे नंबर ऑफ बाइवेलेंट। तो नीचे लिखी हुई बात सही तो है, पर वो ऊपर लिखी हुई बात का क्यों एक्सप्लेन नहीं कर रही, तो इसीलिए इसका आंसर ए नहीं बी होगा। ठीक है, चलिए A particular cell has half as much DNA as some of other cells in a mitotically active tissue. Again, बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन। देखो पहले समझ लो क्वेश्चन को, तुम खुद समझो फिर मैं समझू। ये कह रहा है एक Cell है, उसमें, उसमें जो डीएनए कंटेंट है वो आधा है एज कंपेयर टू उसका ही जैसा Cell जो माइटोटिकली एक्टिव है। तो बताओ वो Cell अपनी कौन सी स्टेज में होगा? कोई कह रहा है दो Cell हैं, समझो इसको, दो Cell हैं और ये दोनों ही माइटोटिकली एक्टिव हैं, मतलब दोनों में ही माइटोसिस चल रहा है, इसमें भी माइटोसिस चल रहा है और इसमें भी माइटोसिस चल रहा है, दोनों ही माइटोटिकली एक्टिव टिश्यू हैं, एक्टिव Cell हैं। लेकिन ये कह रहा है कि इस वाले Cell के कंपैरिजन में अभी इस वाले Cell में डीएनए का कंटेंट हाफ है। तो बताओ कि ये Cell माइटोटिकली एक्टिव है, दोनों Cell माइटोटिकली एक्टिव हैं और इसमें माइटोसिस काफ़ी आगे बढ़ चुका है, लेकिन इस Cell के कंपैरिजन में अभी इस Cell में डीएनए कंटेंट हाफ है। तो बताओ ये वाला Cell अपनी कौन सी फेज में होगा? ऑब्वियसली ये वाला फेज अपनी जी वन फेज में होगा, ये हम जानते हैं जी वन फेज में डीएनए दुगना नहीं होता। ये Cell अगर अपनी जी टू फेज में भी होगा तो इसके कंपैरिजन में इस Cell में डीएनए कंटेंट आधा होगा, क्योंकि एस फेज के बाद तो डीएनए कंटेंट दुगना हो जाता है। बात समझ में? चलिए, तो होमवर्क है बेटा, प्रैक्टिस शीट आपको। चलिए तो बेटा मैंने बहुत ही अच्छे क्वेश्चन खुद से फ्रेम किए थे, जिससे ncert की लाइन भी आपके कवर हो जाए, जिससे आपको ये भी समझ में आए कि जो ट्रिकी लाइंस हैं, जो ट्रिकी क्वेश्चन मिस्टेक करके इग्नोर करके क्वेश्चन गलत कर सकते वो ना हो, राइट। जो क्वेश्चंस हैं वो भी मैंने आपको सॉल्व करा है रिगार्डिंग कि कहाँ डबल क्रोमेटिड स्टेज में होता है क्रोमोसोम, कहाँ सिंगल क्रोमेटिड स्टेज में होता है, कहाँ डीएनए बढ़ता है घटता है, सब समझाने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। एक बार ये लेक्चर देखने के बाद ncert लाइन रीड कर लेना और आपका चैप्टर इससे टफ क्वेश्चन NEET में पूछेगा ही नहीं। जो क्वेश्चंस मैंने आपको करा दिए ये इस लेवल के करा दिए कि इससे नीचे नीचे ही NEET में क्वेश्चन आएंगे, इससे ऊपर नहीं आ सकते, राइट। तो ऑल द बेस्ट, मिलते हैं अगली क्लास में with living world and biological classification. तब तक के लिए गुड, तब तक के लिए खुश रहो, मस्त रहो।